तो चलिए स्टूडेंट, अब हम बात करते हैं अपना अगला टॉपिक पॉलन पिस्टिल इंटरेक्शन। जैसा कि हमने कहा था कि जो पॉलन ग्रेन होते हैं वो शेड होते हैं, टू सेल स्टेज के अंदर वो रिलीज्ड हो जाते हैं और स्टिग्मा पर जाकर लैंड करते हैं। अब हम कहते हैं कि जब वो पॉलन ग्रेन रिलीज्ड होते हैं तो जरूरी नहीं है कि एक समान स्पीसीज के पॉलन ग्रेन अपनी स्पीसीज के स्टिग्मा पर लैंड करे, ऐसा कोई रूल तो नहीं है। तो क्या होता है कि स्टिग्मा के पास में ये एबिलिटी होती है, ये क्षमता होती है कि वो पहचान करती है, केमिकली डायलॉग होता है, केमिकली मेडिएटेड प्रोसेस होता है, जिसके थ्रू ये पहचान की जाती है कि स्टिग्मा पर आने वाला पॉलन ग्रेन उसके खुद की सेम स्पीसीज का है या किसी अनदर स्पीसीज का है। अगर पहचान ये हो गई, रिकॉग्नाइज हो गया कि आने वाला पॉलन ग्रेन उसी स्टिग्मा की सेम स्पीसीज का है, तो स्टिग्मा उसको अलाउ करेगा पॉलन ग्रेन को जर्मिनेट होने के लिए। और अगर वो किसी अनदर स्पीसीज का है तो स्टिग्मा उसको रिकॉग्नाइज नहीं करेगा या वो उसको रिजेक्ट कर देगा, है ना, रिजेक्शन हो जाएगा उसका कि वही अब तो सेम स्पीसीज के मेंबर नहीं हो तो आपको अलाउ नहीं किया जाएगा पॉलन ग्रेन को कि वो क्या करे, जर्मिनेट करे। तो हम पढ़ने वाले हैं एक वर्ड पॉलन पिस्टिल इंटरेक्शन, जिसमें हम कहते हैं कि पॉलिनेशन ये कोई गारंटी नहीं देता कि ट्रांसफर जो होता है वो राइट टाइप के पॉलन का उसी स्पीसीज के स्टिग्मा पे होता है। दैट्स वाई पॉलन का जान पहचान होगा, पॉलन पिस्टिल का इंटरेक्शन होगा, और ये जो इंटरेक्शन होते हैं वो केमिकली होते हैं, केमिकली मेडिएटेड प्रोसेस होते हैं, जिसमें या तो रिजेक्शन किया जाएगा या अलाउ किया जाएगा। किसके लिए? पॉलन ट्यूब के फॉर्मेशन के लिए। और जब अलाउ कर दिया तो क्या हुआ कि वो जो स्टिग्मा वाला पार्ट है वो पॉलन ग्रेन को कार्बोहाइड्रेट, वाटर, मिनरल ये सब प्रोवाइड करवाएगा, और आफ्टर दैट उस पॉलन ग्रेन का इंटाइन वाला पार्ट स्वेल अप होता है, पॉलन ट्यूब को बनाना स्टार्ट करता है। Now pollen tube come outside, कहां से आती है? तो हमें पता है कि पॉलन ग्रेन पे जर्म पोर होते हैं, छिद्र होते हैं, जिनके नंबर वन या मोर देन वन हो सकते हैं। तो वो इंटाइन वाला पार्ट फूलता है, पॉलन ट्यूब बनाता है, पॉलन ट्यूब बाहर आती है। कहां से? जर्म पोर से बाहर आती है। जब उसको हमने पढ़ा था कि कैसे मेल गैमेटोफाइट डेवलप हो जाते हैं, कैसे उनका डेवलपमेंट हो जाता है, सिंपल। नाउ आप कह सकते हो कि जो पॉलन पिस्टिल इंटरेक्शन है, जो एक डायनामिक प्रोसेस है, जिसमें जो रिकॉग्नाइजेशन होता है, जिसमें आप प्रमोशन कर सकते हो पॉलन ट्यूब के फॉर्मेशन को या इनिबिशन कर सकते हो, केमिकली मेडिएटेड प्रोसेस होते हैं, सिंपल। नाउ अब हम बात करते हैं कि जब ये पॉलन ट्यूब फॉर्मेशन हो गया या पॉलन ट्यूब को अलाउ कर दिया, बन गई पॉलन ट्यूब, है ना, पहचान हो गई, केमिकली पहचान हो गई, बन गया। अब ये पॉलन ट्यूब क्या होगा, ओव्यूल के अंदर एंट्री करेगा। अब ओव्यूल के अंदर एंट्री करने के लिए देर आर थ्री वे, तीन रास्ते होते हैं। एक होता है पोरोगैमी, एक होता है मीजोगैमी, एक होता है चलाजोगैमी। आप इस डायग्राम को देखिए, यहां पर पहले हमने लिखा है पोरोगैमी, पोर या छिद्र। अगर पॉलन ट्यूब माइक्रोपाइल एरिया से, माइक्रोपाइल एक स्मॉल पोर होता है, एक छिद्र होता है, अगर पॉलन ट्यूब माइक्रोपाइल एरिया से एंट्री करती है तो उसे कहा जाता है पोरोगैमी। तो आप क्या बोलोगे कि ये जो पोरोगैमी होती है, इसमें जो पॉलन ट्यूब होती है वो एंटर फ्रॉम माइक्रोपाइल होता है। चलाजोगैमी enter from chalaza end, chalaza end से एंट्री होती है चलाजोगैमी। और मीजोगैमी, मीजोगैमी इंटेग्यूमेंट फ्रॉम इंटेग्यूमेंट से, जो कवरिंग होती है ना ओव्यूल की, दो कवर होते हैं, पढ़ा था आउटर इंटेग्यूमेंट और इनर इंटेग्यूमेंट। तो ये जो दो कवर होते हैं आउटर और इनर इंटेग्यूमेंट, कवरिंग से अंदर एंटर कर रहे हैं, ये कवर से अंदर एंटर कर रहा है, तो उसे कहा जाता है मीजोगैमी। चलाजा वाली साइड से देखो क्या था कि अगर यहां पर आप बोलते हो कि ये माइक्रोपाइल है तो इसके जस्ट अपोजिट आप बोलते हो ये वाला सिरा चलाजा होता है, और चलाजा वाले सिरे से अंदर एंटर कर रहा है ओव्यूल के अंदर, तो चलाजोगैमी। और पोर से एंटर कर रहा है तो उससे कहा जाता है पोरोगैमी। अब एग्जाम्पल, तो आप कह सकते हो कि जो पोरोगैमी होती है वो ऑटेलिया के अंदर देखने को मिलेगी, जो चलाजोगैमी होती है वो कैसुरीना के अंदर देखने को मिलेगी, और मीजोगैमी कुकुरबीटा इसका एग्जाम्पल होता है। क्लियर? सिंपल। तो देर आर थ्री वे, तीन रास्ते होते हैं to enter the pollen tube inside the ovule. अब क्या हुआ, पॉलन ट्यूब ओव्यूल के अंदर एंटर हो चुकी है, हो गई। अब ओव्यूल के अंदर क्या होता है, ओव्यूल के अंदर मेन बॉडी होता है जिसको हम कहते हैं न्यूसेलस। याद करो हमने कहा था कि ये जो मेन बॉडी होता है न्यूसेलस, इस न्यूसेलस के अंदर मेगास्पोर मदर सेल होती है। वो मेगास्पोर मदर सेल डिवाइड होती है, मियोसिस करती है, चार मेगास्पोर बनते हैं, तीन डिजनरेट हो जाता है, एक फंक्शनल होता है जिसे हम कहते हैं पॉलीगोनम टाइप का डेवलपमेंट होता है एम्ब्रियोसैक का, और वो जो एक फंक्शनल मेगास्पोर होता है तीन बार माइटोसिस करता है। और यहां पर आपको एक स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है जिसे हम कहते हैं फीमेल गैमेटोफाइट या एम्ब्रियोसैक।
का फॉर्मेशन हो जाता है। तो क्या हुआ, पॉलन ट्यूब एंट्री कर गई, किसमें, ओव्यूल के अंदर एंटर कर चुकी है। अब ओव्यूल में एंटर करने के बाद में इस पॉलन ट्यूब जो लेके आती है अपने दोनों मेल गैमेट, इस पॉलन ट्यूब को अपने दोनों मेल गैमेट्स को कहाँ छोड़ना है, सिनर्जिड के पास में। तो कैसे उसे पता चलेगा कि कहाँ है सिनर्जिड, कहाँ मुझे अपने मेल गैमेट को रिलीज करना है। उसके लिए हमने पहले भी कहा था कि यहाँ पर कुछ फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होता है जिसे फिलीफॉर्म एपरेटस कहते हैं, जो पॉलन ट्यूब के मूवमेंट को कंट्रोल करती है, पॉलन ट्यूब का मूवमेंट करवाती है, जिसे कीमोट्रोपिक मूवमेंट कहा जाता है। ठीक है, तो उससे हम डिस्कस कर लेंगे। तो अभी हम कहते हैं कि जो पॉलन ट्यूब है वो एम्ब्रियोसैक के अंदर एंटर करेगी। तो एम्ब्रियोसैक में एंटर करने के लिए गाइडेंस देने का काम करता है फिलीफॉर्म एपरेटस। केमिकली वहाँ पर हम कह सकते हैं मूवमेंट होते हैं, केमिकली स्टिमुलेशन होते हैं और उसे कीमोट्रोपिक मूवमेंट कहा जाता है। जब ये पॉलन ट्यूब एम्ब्रियोसैक के अंदर एंटर करेगी, पहले पॉलन ट्यूब कहाँ पे आई, ओव्यूल के अंदर। ओव्यूल में आने के बाद में ये एम्ब्रियोसैक में एंटर करेगी। एम्ब्रियोसैक में जब ये एंटर करेगी तो वहाँ पर ये अपने दोनों मेल गैमेट को सिनर्जिड के साइटोप्लाज्म के अंदर छोड़ देती है। बस यहाँ तक का प्रोसेस। मतलब पहले तो क्या हुआ, जान पहचान हुई, जान पहचान होके वो सब ट्यूब वगैरह बनी और उसके बाद में अंदर कहाँ घुस गए, ओव्यूल के अंदर, और ओव्यूल के बाद में कहाँ चले गए, सिनर्जिड्स के साइटोप्लाज्म तक, और वहाँ दोनों मेल गैमेट छोड़ दिए। यहाँ तक का जो प्रोसेस है ना, पहचान से लेके, जान पहचान से लेके दोनों मेल गैमेट को छोड़ने तक का, this is called pollen pistil interaction. इसे कहा जाता है इंटरेक्शन, है ना। केवल जान पहचान करना इंटरेक्शन नहीं था, भाई जान पहचान हुई है, पॉलन ट्यूब बनी है, ओव्यूल में पॉलन ट्यूब आई है और उसके बाद में एम्ब्रियोसैक के सिनर्जिड के साइटोप्लाज्म के अंदर मेल गैमेट को छोड़ा। यहाँ तक का प्रोसेस इंटरेक्शन में आता है। फिर हम कहते हैं कि ये जब सिनर्जिड्स के साइटोप्लाज्म के अंदर दोनों मेल गैमेट को रिलीज कर दिए जाते हैं, छोड़ दिए जाते हैं, तो फिर synergid cells degenerate. Even antipodal जो सेल होती है, जो प्रतिव्यासांत सेल होती है, वो भी क्या हो जाती है, डिजनरेट हो जाती है। क्लियर है? तो एंटीपोडल का फ्यूचर डिजनरेट, सिनर्जिड्स का फ्यूचर डिजनरेट हो जाएगा, है ना, ये डिजनरेट हो जाती है। क्लियर? एंड then मैंने लिखा है कि जो पॉलन ट्यूब होती है वो एम्ब्रियो सैक के अंदर जो मूवमेंट होता है, जो उसका ऊपर से लेके वो जो जहाँ तक जाएगी, कहाँ तक, एम्ब्रियो सैक तक, तो ये सारा मूवमेंट जैसा कि हम बोल चुके हैं ये कीमोट्रोपिक गाइडेंस में होता है, केमिकली इनको स्टिमुलेशन मिलता है। और फिलीफॉर्म एपरेटस, जो ये फिलीफॉर्म एपरेटस होते हैं, they act as a traffic police.
ये किसकी तरह काम करता है? ट्रैफिक पुलिस की तरह काम करता है। तो सी दिस डायग्राम, यहाँ पर क्या हुआ, पॉलन ग्रेन आए दो, दो पॉलन ग्रेन यहाँ पे लैंड हो गए। अब उसमें से एक पॉलन ग्रेन सेम स्पीसीज का और एक पॉलन ग्रेन किसी अनदर स्पीसीज का है। तो पहले स्टिग्मा जान पहचान करेगा कि भाई कौन सा पॉलन ग्रेन मेरा खुद का स्पीसीज का है और कौन सा पॉलन ग्रेन किसी अनदर स्पीसीज का है। जब जान पहचान होगी, केमिकली रिकॉग्नाइजेशन हो गया, तो अलाउ कर दिया कि भाई पॉलन ट्यूब बना लो। और ये पॉलन ट्यूब कहाँ पे गई? ये पॉलन ट्यूब चली गई ओव्यूल के अंदर, और ओव्यूल से होते हुए कहाँ गई? एम्ब्रियोसैक के अंदर, और वहाँ सिनर्जिड्स में दोनों मेल गैमेट रिलीज्ड हो गए। So this is called interaction, this is called pollen pistil interaction. Clear? Now अब हम कहते हैं कि जो पॉलन ट्यूब के अंदर एम्ब्रियो सैक है, है ना, एम, अ, जो पॉलन ट्यूब है जिसने एम्ब्रियो सैक के अंदर एंट्री करी है, तो देखो इस डायग्राम को, ये पॉलन ट्यूब यहाँ पर अंदर एंटर कर रही है, इसके पास में दो मेल गैमेट है और एक वेजिटेटिव न्यूक्लियस होता है। वेजिटेटिव न्यूक्लियस या ट्यूब न्यूक्लियस सबसे आगे होता है, टिप पे होता है, और उसके पीछे पीछे चल के आते हैं कौन? दो मेल गैमेट। दोनों मेल गैमेट्स, ये फिलीफॉर्म एपेटस इसको हेल्प कर रहा है, और दोनों मेल गैमेट्स को क्या किया, सिनर्जिड्स के साइटोप्लाज्म के अंदर छोड़ दिया। उसके बाद में वन मेल गैमेट एक्सेल की तरफ जाता है, फर्टिलाइजेशन करवाता है, और another male gamete central cell की तरफ जाता है और वहाँ पर फ्यूजन या ट्रिपल फ्यूजन के प्रोसेस करता है, जिसे हम आगे डिस्कस कर सकते हैं। ठीक है, तो ये मेल गैमेट्स का मूवमेंट हो रहा है, मेल गैमेट्स के आप कह सकते हो सिनर्जिड्स में छोड़ने के काम किए जा रहे हैं। क्लियर? नाउ अब हम बात करते हैं, एक और मेथड आता है hanging drop method. Hanging drop method ये देखने के लिए किया जा, किया जाता है कि कैसे पॉलन ट्यूब एलोंगेशन होता है, कैसे पॉलन ट्यूब का फॉर्मेशन होता है। तो उसके लिए करना कुछ नहीं है, बहुत सिंपल सा मेथड है। हम क्या करते हैं, एक ग्लास का जो स्लाइड होता है इसे लेते हैं। इस ग्लास के स्लाइड के अंदर यहाँ एक छोटा सा एरिया होता है जो कुछ इस प्रकार से यहाँ पर लोकेशन होती है। ठीक है, यहाँ पर हम बोरिक एसिड्स हो गया, कैल्शियम हो गए, मैग्नीशियम हो गए, बोरोन हो गए, कार्बोहाइड्रेट्स है, वाटर है, इन सबको फिल करते हैं और जो पॉलन ग्रेन है इसको रखा जाता है। उसके बाद में इसे ग्लास स्लाइड से कवर कर दिया जाता है और इसे हैंग करते हैं। अब क्या होता है कि जो पॉलन ग्रेन होता है इसको फेवरेबल कंडीशन आपने प्रोवाइड कर दी, आपने इसको कार्बोहाइड्रेट, बोरॉन या अदर मिनरल्स जो रिक्वायर्ड थे वो प्रोवाइड करवा दी। तो क्या होगा, पॉलन ट्यूब जर्मिनेट करना स्टार्ट करेगा और आपको पॉलन ट्यूब इलोंगेट होते हुए, पॉलन ट्यूब निकलती हुई दिखाई देती है। और पॉलन ट्यूब के डेवलपमेंट को या पॉलन ट्यूब के जो इलोंगेशन की प्रोसेस है, इसे देखने के लिए जो मेथड अप्लाई किया जाता है, this is called hanging drop method. तो हम कहते हैं कि पॉलन जर्मिनेशन स्टडीड करना है, डस्ट करना है पॉलन को। एग्जाम्पल अगर पूछे कि भाई ये हैंगिंग ड्रॉप मेथड करने के लिए आप कौन-कौन से प्लांट को काम में ले सकते हो, तो पी होते हैं, चिकपी होता है, बाल्सम होता है, क्रोटोलेरिया होता है। तो पी, चिकपी, बाल्सम, क्रोटोलेरिया इनका एग्जाम्पल है जिसमें आप हैंगिंग ड्रॉप मेथड को परफॉर्म करते हो और 10% शुगर का solution, boric acid, calcium, magnesium, potassium इनका यूज करते हो, पॉलन ग्रेन को रख दो और आफ्टर 15 टू 30 मिनट्स आप ऑब्जर्व कर दो, पॉलन ट्यूब को निकलते हुए देखते हो। ठीक है, सो दिस इज कॉल्ड, इसे कहा जाता है hanging drop method. Clear? Now एक वर्ड आता है आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन। आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन का मीनिंग क्या होता है? हम ये कहते हैं कि जो डिजायर्ड पॉलन ग्रेन होते हैं, केवल वो ही जो डिजायर्ड पॉलन ग्रेन है वो ही लैंड करे स्टिग्मा पे, और जो डिजायर्ड पॉलन ग्रेन है जो हम चाहते हैं वो पॉलन ग्रेन ही क्या करे, जर्मिनेट करे या फिर फर्दर अपने प्रोसेस परफॉर्म करे। तो इसके लिए एक मैकेनिज्म, इसके लिए एक तकनीक आती है जिसे हम कहते हैं आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन। मतलब जब आप क्या करते हो प्लांट के अंदर आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन के परफॉर्म करते हो प्रोसेस को, तो हम कहते हैं कि सपोज that हमारे पास में दो प्लांट है, एक मेल और एक फीमेल। तो हम ये चाहेंगे कि जो डिजायर्ड पॉलन ग्रेन है, जो मेल के पॉलन ग्रेन है, जो डिजायर्ड है, जो अच्छी क्वालिटी के, यही पॉलन ग्रेन उस स्टिग्मा पर लैंड करे, यही पॉलन ग्रेन वहां पे लैंड करने के बाद में जर्मिनेशन करे और फर्दर रिप्रोडक्शन के प्रोसेस परफॉर्म करे, है ना। अनवांटेड जो पॉलन ग्रेन है उसको डस्ट होने से, इनको लैंड होने से हमें बचाना है। या फिर हम कह सकते हैं कि स्टिग्मा पर किसी अनदर स्पीसीज के पॉलन ग्रेन नहीं आने चाहिए, तो स्टिग्मा को हमें इन प्रोसेस से प्रिवेंट भी करना, अनवांटेड पॉलन ग्रेन को डस्ट होने से रोकना भी है। तो उसके लिए आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन करवाया जाता है, जो हम कह सकते हैं कि क्रॉपिंग के अंदर एक मेजर मेथड होता है। इवन मेंडल ने जब जेनेटिक्स परफॉर्म किया था, जेनेटिक्स के बारे में स्टडी की थी, तब भी उन्होंने आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन की प्रोसेस काम में लिए थे। इस आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन के अंदर दो वर्ड आते हैं, एक वर्ड आता है इमैस्कुलेशन, और दूसरा टर्मिनोलॉजी आता है जिसे हम कहते हैं बैगिंग। तो इमैस्कुलेशन और बैगिंग का मीनिंग क्या है? इमैस्कुलेशन का मतलब हम कहते हैं removal of anther before anthesis. Male sex organ वाला जो पार्ट है, जो anther वाला पार्ट है, है ना, उसको आप क्या कर दो, सीजर से, कैंची से कट कर दो। इफ फ्लावर आर बाइसेक्सुअल, अगर फ्लावर कैसे नेसेसरी है, शर्त है कि अगर फ्लावर बाइसेक्सुअल है और आप चाहते हो कि इस खुद के पॉलन ग्रेन, इसी फ्लावर के पॉलन ग्रेन इसके स्टिग्मा पर लैंड नहीं करे, क्योंकि डिजायर्ड पॉलन ग्रेन लैंड करने चाहिए, तो उसके लिए क्या करना होगा कि अगर फ्लावर बाइसेक्सुअल है, इमैस्कुलेशन कर दो, anther पोर्शन को रिमूव कर दो बिफोर एंथेसिस, anther के ओपन होने से पहले ही काट दिया, इसे कहा जाता है इमैस्कुलेशन। ठीक है, दूसरी बात, स्टिग्मा को बचाना है, स्टिग्मा को अनवांटेड पॉलन ग्रेन से रोकना है कि उसके ऊपर अनवांटेड पॉलन ग्रेन डस्टिंग नहीं करे, तो उसके लिए हम मेथड काम में लेते हैं जिसे हम कहते हैं बैगिंग। बैगिंग में क्या होता है, स्टिग्मा को किसी बटर पेपर से, पॉलिथीन से कवर करके रखा जाता है ताकि उसके ऊपर अनवांटेड पॉलन ग्रेन लैंड नहीं करे। और जब स्टिग्मा मैच्योर होता है, कवर को हटाया जाता है, जो डिजायर्ड पॉलन ग्रेन है उसकी डस्टिंग करवाई जाती है और वापस रीबैगिंग कर देते हैं। इस प्रकार से हम आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन का जो प्रोसेस है उसे परफॉर्म करते हैं। ठीक है, तो क्या हुआ, only desired pollen grain are used for the pollination, stigma is protected from contamination from unwanted pollen. Clear? Now अब आप कह सकते हो कि ये जो टेक्निक है जिसके अंदर इमेस्कुलेशन किया जा रहा है, जिसके अंदर बैगिंग किया जा रहा है, आप देखो यहाँ पे सीजर के थ्रू इमेस्कुलेशन का प्रोसेस किया जा रहा है, रिमूव किया जा रहा है, anther पार्ट को हटाया जा रहा है, और इसके अंदर फीमेल पेरेंट्स जो है या फिर जो बाइसेक्सुअल फ्लावर है उसके अंदर anther को हटा रहे हैं, इमेस्कुलेशन। क्वेश्चन बनता है कि अगर आपके पास में ये टेक्निक आप परफॉर्म करना चाहते हो आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन की और flower are unisexual, if flower are unisexual then which technique is not required for artificial hybridization? NEET में ये क्वेश्चन आपसे कई बार पूछा गया है। तो आप कहोगे कि अगर फ्लावर यूनिसेक्सुअल और हम आर्टिफिशियल प्रोसेस को परफॉर्म कर रहे हैं तो it means emasculation are not required.
क्योंकि अगर फ्लावर यूनिसेक्सुअल है तो इसका मतलब वो फीमेल फ्लावर है, ठीक है, जिसका स्टिग्मा आपको काम में लेना है। क्यों वो मेल क्यों नहीं है? अरे क्योंकि वो जो डिजायर्ड पॉलन ग्रेन है वो तो आपके पास में ऑलरेडी पड़े हैं। उन डिजायर्ड पॉलन ग्रेन को आपकी जेब में से निकालो और उनको क्या करो, स्टिग्मा पे डस्टिंग कर दो। तो इसका मतलब अगर मैं यूनिसेक्सुअल फ्लावर की बात कर रहा हूं तो नो डाउट वो फीमेल फ्लावर ही होगा और उसमें फिर इमेस्कुलेशन की तो कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। So that's why if flower are uni if flower are unisexual then emasculation technique is not required. Emasculation की कोई रिक्वायरमेंट नहीं होगी। क्लियर? कोई दिक्कत? अब आप देखो यहां पर हमने कवर करके रखा हुआ अपने प्लांट को, ठीक है, हमने क्या किया हुआ है, बैगिंग किया हुआ है। हम ये कह सकते हैं कि अनवांटेड पॉलन ग्रेन को लैंड होने से हम बचा रहे हैं, ठीक है, किसी बटर पेपर से, किसी पॉलिथीन से आप इसको कवर कर रहे हो। So emasculated flowers have to be covered with a bag of suitable size, suitable size के बैग से इसके कवर किया जाता है। यूजुअली ये बटर पेपर होते हैं जो कंटामिनेशन को रोकने का काम करते हैं और टेक्निक का नाम बैगिंग है। क्लियर? नाउ नेक्स्ट, अब आप कहते हो कि जब आपका स्टिग्मा मैच्योर हो जाता है वो क्या कर सकता है, पॉलन ग्रेन को रिसीव कर सकता है, मैच्योर हो गया वो अलाउ कर सकता है, तो आपको इसको हटाना है, रीबैगिंग करनी है, उसके बाद में लैंडिंग करनी है और लैंडिंग करने के बाद में आपको वापस क्या कर देना, कवर कर देना है। तो पहले हटाया, लैंडिंग करवाई और रीबैग कर दिया, ठीक है। सो आपका टेक्निक परफॉर्म हो जाएगा जो आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन के नाम से जाना जाता है, जिसमें डिजायर्ड पॉलन ग्रेन की ग्रोथ एक स्टिग्मा पर, जो डिजायर्ड स्टिग्मा है उस पर करवाई जाती है। क्लियर? चलिए अब हम एक और टॉपिक पे चर्चा करते हैं जिसका नाम है doublefertilization। ये कहा जाता है कि जो doublefertilization का प्रोसेस है ये यूनिक फीचर होता है एंजियोस्पर्मिक प्लांट का। तो आप कहना कि doublefertilization is the unique feature of angiospermic plant, है ना, केवल एंजियोस्पर्म के अंदर ही आपको देखने को मिलेगा। अब हम कहते हैं कि ये doublefertilization होता क्या, तो क्या होता है कि जब वो पोलन ट्यूब सिनर्जिड्स के साइटोप्लाज्म के अंदर अपने दोनों मेल गैमेट को रिलीज कर देते हैं, तो out of two male gamete one male gamete fused हो जाता है एक्सएल के साथ में। तो क्या होगा, वन मेल गैमेट एक्सएल के साथ में फ्यूज्ड होता है, इसे सिंगैमी कहा जाता है, ठीक है, या आप कह सकते हो कि ये फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस है, सिंगैमी है, और जिसके थ्रू आपको टू एन जाइगोट की प्राप्ति होती है। तो क्या हुआ? Two male gamete, one male gamete वहीं एक्सेल के साथ में फ्यूज्ड हो गया और जाइगोट को फॉर्मेशन कर दिया। अब एक और मेल गैमेट बच गया। अनदर मेल गैमेट क्या करता है, जो लार्ज सेंट्रल सेल होती है उधर जाता है, लार्ज सेंट्रल सेल की तरफ मूवमेंट करता है। अब वहाँ पर जो लार्ज सेंट्रल सेल है, इस लार्ज सेंट्रल सेल में ऑलरेडी दो क्या होते हैं, पोलर न्यूक्लियाई होते हैं। ये दोनों पोलर न्यूक्लियाई कैसे स्ट्रक्चर होती है, एन और एन। अब जब वो पॉलन, अब वो जो मेल गैमेट है, वो मेल गैमेट जब इधर जाता है लार्ज सेंट्रल सेल की तरफ, ये यहाँ पर एग एपरेटस है, ये ऊपर एंटीपोडल सेल है, ठीक है, और ये बीच वाली लार्ज सेंट्रल सेल है। तो जब वो पो-, अ, जब वो मेल गैमेट इधर जाता है, लार्ज सेंट्रल सेल की तरफ जाता है, तो क्या होता है कि जो दोनों फीमेल के अंदर, फीमेल के एम्ब्रियो सैक के अंदर, फीमेल के गैमेटोफाइट के अंदर, लार्ज सेंट्रल सेल के अंदर जो दोनों पोलर न्यूक्लियाई होते हैं, ये आपस में ही पहले फ्यूज्ड हो जाते हैं और एक टू एन स्ट्रक्चर को फॉर्म कर लेते हैं। क्या बना लेते हैं, एक टू एन स्ट्रक्चर, जिसे हम कहते हैं सेकेंडरी न्यूक्लियस। तो दो पोलर न्यूक्लियाई फ्यूज्ड होते हैं और एक स्ट्रक्चर बनती है जिसे सेकेंडरी न्यूक्लियस के नाम से जाना जाता है। अब सेकेंडरी न्यूक्लियस हो गया टू एन, फिर वो मेल गैमेट आएगा, तो secondary nucleus two N structure plus one male gamete plus one N structure, तो टू एन प्लस एन यहाँ पर लार्ज सेंट्रल सेल के अंदर क्या होते हैं, जुड़ जाते हैं। तो तीन न्यूक्लियस जुड़ गए ना, इसे कहते हैं ट्रिपल फ्यूजन हुआ। तो two N plus N triple fusion होता है और एक थ्री एन स्ट्रक्चर बनती है जिसे पीईएन, प्राइमरी एंडोस्पर्मिक न्यूक्लियस के नाम से जाना जाता है, जो फर्दर डेवलप होके एंडोस्पर्म को फॉर्म कर देता है। तो कुल मिला के कहने का मीनिंग है कि जब डबल फर्टिलाइजेशन हुआ तो दो में से एक मेल गैमेट ने एग के साथ फ्यूजन किया और अनदर मेल गैमेट ने सेकेंडरी न्यूक्लियस के साथ फ्यूजन किया, तो फ्यूजन दो बार हुए, तो इसे कहा जाता है कि ये डबल फर्टिलाइजेशन के प्रोसेस होते हैं। और जो डबल फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस है इसमें आपको रिजल्ट, रिजल्ट में आपको एक तो मिलता है टू एन जाइगोट जो फ्यूजन फर्टिलाइजेशन का रिजल्ट है, और दूसरा आपको मिलता है endosperm. Endosperm is the result of, तो इसको कहा जाएगा कि ट्रिपल फ्यूजन का रिजल्ट होता है और एंडोस्पर्म थ्री एन स्ट्रक्चर होती है, जबकि जाइगोट कैसा स्ट्रक्चर है? टू एन स्ट्रक्चर है। अब क्या होता है कि जब some amount of endosperm form होगी, कुछ अमाउंट एंडोस्पर्म की बननी चाहिए, तो ही ये जाइगोट आगे फर्दर डिवाइड होता है और एम्ब्रियो में डेवलप होना या एम्ब्रियो के अंदर आप कह सकते हो चेंज होना स्टार्ट हो जाता है, एम्ब्रियोजेनेसिस स्टार्ट हो जाती है, एम्ब्रियो की डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाता है। बट उसके लिए some amount of endosperm required होता है। एंडोस्पर्म जो डेवलप होते हुए एम्ब्रियो के लिए nutrition का, फूड देने का काम करता है, तो वो हम आगे चर्चा करेंगे। अभी हम कहते हैं doublefertilization में ट्रिपल फ्यूजन होता है और जिसका रिजल्ट होता है एंडोस्पर्म ट्रिपल फ्यूजन के अंदर वन मेल गैमेट और सेकेंडरी न्यूक्लियस का फ्यूजन होता है। तो अगर आप कैलकुलेट करो कि यहाँ पर जो doublefertilization हुआ, जिसमें दो बार फर्टिलाइजेशन हुआ, इसमें टोटल कितने न्यूक्लियाई पार्टिसिपेट करते हैं, तो you can see in this process there are total five nuclei participate. वो फाइव न्यूक्लियाई कौन-कौन से हैं? दो मेल गैमेट के न्यूक्लियस, वन एक्सएल का न्यूक्लियस और टू पोलर न्यूक्लियाई होती है। तो टोटल फाइव न्यूक्लियाई पार्टिसिपेट करते हैं इस doublefertilization के प्रोसेस में, जो कि यूनिक फीचर होता है, यूनिक प्रोसेस होता है किसका? एंजियोस्पर्मिक प्लांट का। क्लियर? नाउ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट आप देखो, male gamete secondary nucleus N plus two N क्या बन गया? Three N structure. PEN का फुल फॉर्म NEET में आपसे पूछा जाएगा तो आप क्या बोलोगे? पीएन का फुल फॉर्म आप कहना कि ये प्राइमरी एंडोस्पर्मिक न्यूक्लियस होते हैं। प्लॉइडी लेवल पूछेंगे, जाइगोट का ploidy level two N, gamete का एन, एक्सएल का एन, एंडोस्पर्म का, एंडोस्पर्म का ploidy level three N, PEN का प्लॉइडी लेवल थ्री एन होता है। क्लियर? सिंपल। तो ये जो दो टाइप्स के फ्यूजन हुए, सिंगेमी हुई, ट्रिपल फ्यूजन हुआ, that's why इसको आपने नाम दिया doublefertilization, जो केवल flowering plants के अंदर देखने को मिलता है और इसके अंदर फाइव न्यूक्लियाई पार्टिसिपेट करते हैं। कोई दिक्कत यहां पर आपको नहीं होनी चाहिए क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके NEET के पॉइंट ऑफ व्यू से। क्लियर? फिर हम यहां पे कह सकते हैं कि ये जो एंडोस्पर्म फॉर्म हुआ है, इस एंडोस्पर्म के बाहर एक लेयर देखने को मिलती है, लेयर को कहा जाता है एल्यूरॉन लेयर, और वो एल्यूरॉन जो लेयर होती है इसका प्लॉइडी लेवल भी थ्री एन होता है। प्रोटीन का बना हुआ लेयर होता है एल्यूरॉन लेयर। कौन सा लेयर? Aleurone layer.
एल्यूरॉन लेयर प्रोटीन का लेयर होता है, प्रोटीनियस लेयर होती है। थ्री एन इसका प्लोइडी लेवल होता है और ये डेवलप होते हुए एम्ब्रियो को एंडोस्पर्म से सेपरेट करने का काम करते हैं। क्लियर? नाउ अब हम बात करते हैं पोस्ट फर्टिलाइजेशन स्ट्रक्चर की या पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट की, कि फर्टिलाइजेशन तो हो गया, मेल और फीमेल गैमेट का फ्यूजन हो गया, जाइगोट बन गए, एंडोस्पर्म बन गए। अब उसके बाद में क्या होगा? तो हम कहते हैं कि जब पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट की बात हो रही है तो अब क्या होगा, जाइगोट डेवलप होते हैं किसके अंदर, एम्ब्रियो के अंदर। तो after fertilization zygote will convert into the embryo, but कब? जब small amount of endosperm form हो जाएगा। After fertilization ovule change into the seed होते हैं और ओव्यूल का हर एक पार्ट सीड के किसी ना किसी पार्ट में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। और उसके बाद में हम कहते हैं ovary change into convert into किसमें होता है, फ्रूट। तो आफ्टर फर्टिलाइजेशन ओव्यूल सीड में चेंज होंगे, ओवरी फ्रूट में कन्वर्ट होगा और जाइगोट का आगे डेवलपमेंट प्रोसेस होता है एम्ब्रियो के अंदर। तो होता तो ये है कि जाइगोट से एम्ब्रियो बनते हैं और एम्ब्रियो का फर्दर डेवलपमेंट के प्रोसेस होते हैं और सीड का फॉर्मेशन होता है। So this is the post fertilization event, है ना, ये पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट में इंक्लूड होते हैं। क्लियर? नाउ अब हम पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट के अंदर सबसे फर्स्ट एक टॉपिक पे चर्चा करते हैं जिसे कहा जाता है एंडोस्पर्म। एंडोस्पर्म जैसा कि हमने कहा था कि ट्रिपल फ्यूजन का रिजल्ट होता है, या फिर हमने क्या कहा था, इसका प्लॉइडी लेवल थ्री एन होता है। और ये करता क्या है, जो डेवलपिंग एम्ब्रियो होता है उसके लिए रिजर्व फूड मटेरियल की तरह काम करता है। उसकी लेयर का नाम क्या बताया था मैंने, एलुरॉन लेयर। किसकी बनी होती है, प्रोटीन की। मक्का के डायग्राम के आप देखो मॉर्फोलॉजी वाले चैप्टर में, वहाँ पर आपको मिल जाएँगे। तो मक्का जो होता है, मेज जो होता है, उसके बाहर ये लेयर देखने को मिलता है, जो एंडोस्पर्म का लेयर है, जो एम्ब्रियो से सेपरेट करने का काम करता है। अब ये जो एंडोस्पर्म है, जो प्रोडक्ट है ट्रिपल फ्यूजन का, ठीक है, जो सेंट्रल सेल ऑफ एम्ब्रियो की तरफ बनते हैं, ये रिजर्व फूड मटेरियल से फिल्ड टिश्यू होते हैं और ये क्या करते हैं, nutrition देने का काम करते हैं। जनरली ट्रिप्लॉइड टिश्यू होते हैं, ऑलरेडी हम इसके ऊपर बात कर चुके हैं, ठीक है। फिर हम कहते हैं कि कुछ फैमिली होती है जैसे ऑर्किडेसी, पोडोस्टेमेसी और ट्रेपेसी। तो इन ट्रेपेसी के अंदर, ऑर्किडेसी के अंदर और पोडोस्टेमेसी के अंदर ये एंडोस्पर्म इन फैमिली के अंदर अब्सेंट होते हैं, ठीक है। या फिर कुछ ऐसे भी होते हैं जहां पर स्टोनी एंडोस्पर्म, जैसे बीटल नट, एरिका नट, इनके अंदर आपको स्टोनी एंडोस्पर्म देखने को मिल जाते हैं। तो एंडोस्पर्म का नेचर बच्चा स्टार्ची हो सकता है, स्टार्च के फॉर्म में, प्रोटीनियस नेचर हो सकता है, ऑयली नेचर होता है, सेलुलोजिक नेचर होता है इसका, और या एंडोस्पर्म का नेचर हेमी सेलुलोजिक होता है, ठीक है। तो आप कहोगे कि सीरियल्स के अंदर, जैसे गेहूं के अंदर, चावल के अंदर स्टोरेज स्टार्च होता है ना, तो एंडोस्पर्म का नेचर स्टार्च ही होता है। मक्का के अंदर अभी मैंने क्या कहा था, वो प्रोटीनियस लेयर एल्यूरोन वाली मक्का में थी, तो मक्का के अंदर इसका नेचर प्रोटीनियस। कैस्टर होते हैं, कोकोनट होते हैं, कोकोनट का जो वाटर होता है, ठीक है, या कोकोनट का जो व्हाइट कलर वाला पार्ट होता है खोपरा, वो भी एक टाइप का एंडोस्पर्म होता है। बट आगे हम चर्चा करेंगे कि ये भी अलग-अलग टाइप के होते हैं, फ्री न्यूक्लियर और सेलुलर। अभी के लिए आप ये ध्यान रख लो कि कैस्टर और कोकोनट के अंदर जो एंडोस्पर्म का नेचर है वो ऑयली है। आइवरी पाम सेलुलोजिक नेचर और डेट पाम हेमी सेलुलोजिक नेचर होता है, ठीक है। फिर हम कह सकते हैं कि स्टोनी एंडोस्पर्म आपको बीटल नट, जैसे अभी हमने कहा भी था एरिका नट, बीटल नट, तो उसके अंदर या फोनिक्स डक्टाइलिफेरा के अंदर एंडोस्पर्म कैसा होता है, स्टोनी होता है, हार्ड होता है, ठीक है। एंडोस्पर्म का प्लोइडी लेवल 3 है, ट्रिप्लॉइड। लेकिन यहां आप एक्सेप्शन केस में बात करना ओइनोथेरा, इस ओइनोथेरा के अंदर जो एंडोस्पर्म है उसका जो प्लोइडी लेवल है वो थ्री एन ना होके कैसा होता है, टू एन होता है, डिप्लॉइड होता है। क्लियर? तो वापस से रिपीट करते हैं कि जो डेट पाम होते हैं फोनिक्स डैक्टाइलिफेरा या जो बीटल नट होते हैं एरिका नट, इनमें एंडोस्पर्म स्टोनी, ओइनोथेरा के अंदर एंडोस्पर्म टू एन होता है, डिप्लॉइड होता है। अब क्या होगा कि ये एंडोस्पर्म क्या है, रिजर्व फूड मटेरियल है ना। तो क्या होता है कि एंडोस्पर्म की प्रेजेंट या एंडोस्पर्म की एब्सेंट के अकॉर्डिंग हम बात कर सकते हैं कि जो सीड होते हैं ये भी दो टाइप के होते हैं। एक वर्ड आता है एंडोस्पर्मिक सीड और एक वर्ड आता है नॉन एंडोस्पर्मिक सीड। अगर डेवलप होते हुए एम्ब्रियो ने, ध्यान से सुनना कि अगर डेवलप होते हुए एम्ब्रियो ने सारा एंडोस्पर्म कंज्यूम कर लिया, खा लिया, खत्म कर दिया, तो सीड के अंदर एंडोस्पर्म एब्सेंट है, तो ऐसे सीड कहलाते हैं नॉन एंडोस्पर्मिक सीड, जैसे डाइकॉट होते हैं, ठीक है। अगर क्या हुआ, डेवलप होते हुए एम्ब्रियो ने पूरा एंडोस्पर्म खाकर खत्म नहीं किया, यूटिलाइज नहीं हुआ। Some amount of endosperm remain present in the seed, तो ऐसे सीड कहलाते हैं एंडोस्पर्मिक सीड। मेज, मक्का मोनोकॉट होते हैं, और वो कैसे सीड होते हैं, एंडोस्पर्मिक सीड होते हैं। तो हम कह रहे हैं कि mature seeds are of two types, एक होता है नॉन एंडोस्पर्म या एक्स एल्ब्यूमिनस, है ना, एक्स एल्ब्यूमिनस या नॉन एंडोस्पर्मिक। तो नॉन एंडोस्पर्मिक सीड मक्का, सॉरी नॉन एंडोस्पर्मिक सीड ग्राम, पी और ग्राउंडनट के अंदर देखने को मिल जाते हैं, जो डाइकॉट के एग्जाम्पल होते हैं। क्लियर है आपको कि क्या होता है नॉन एंडोस्पर्मिक? और दूसरा कौन सा आता है, एंडोस्पर्मिक या एल्ब्यूमिनस सीड, जिसमें रिमेन रहता है, जिसमें एंडोस्पर्म प्रेजेंट होता है, एल्ब्यूमिनस सीड्स कहते हैं इसको। एग्जाम्पल आता है गेहूँ, मेज, बार्ले, सनफ्लावर और कोकोनट। मेन एग्जाम्पल अगर हम एनसीईआरटी पे बात करें तो मेन एग्जाम्पल मक्का, मेज। तो गेहूँ के अंदर, मेज के अंदर जो मोनोकॉट होते हैं, बार्ले, सनफ्लावर और कोकोनट के अंदर, आप कोकोनट में देख सकते हो कोकोनट का वाटर एंडोस्पर्म होता है, कोकोनट का व्हाइट कलर वाला part also endosperm. So they have the endosperm, so they are endospermic seed और they are albuminous seed. Clear? तो एंडोस्पर्म की प्रेजेंट या एंडोस्पर्म की एब्सेंट के अकॉर्डिंग दो टाइप के सीड थे। ठीक है, नाउ अब हम बात करते हैं एक और वर्ड पे। एक और शब्द आता है टाइप्स ऑफ एंडोस्पर्म। क्या होता है ये टाइप्स ऑफ एंडोस्पर्म? तो हम कहेंगे कि ये जो एंडोस्पर्म है ये थ्री टाइप के होते हैं। Nuclear endosperm most common type का एंडोस्पर्म, दूसरा होता है सेलुलर एंडोस्पर्म, तीसरा होता है हेलोबियल एंडोस्पर्म। अब है क्या ये, क्या होता है फ्री न्यूक्लियर? तो आप सबने एक वर्ड कहीं पढ़ा होगा, सुना होगा, फ्री न्यूक्लियर टाइप के डिवीजन। फ्री न्यूक्लियर डिवीजन होते हैं जहाँ पर karyokinesis not follow by cytokinesis, मतलब न्यूक्लियस का डिवीजन कंटिन्यू चल रहा है, ऐसा नहीं हो रहा कि हर न्यूक्लियस डिवीजन के बाद में साइटोकाइनेसिस होता है, नहीं, केवल क्या हो रहा है, फ्री न्यूक्लियर टाइप के डिवीजन चलते हैं। Every time nucleus डिवाइड होता है, एक से दो न्यूक्लियस, दो से चार, चार से आठ, ऐसे न्यूक्लियस बनते जाते हैं। और एट द एंड, एंड में केवल एक बार हमें साइटोकाइनेसिस देखने को मिलता है। तो each karyokinesis not followed by cytokinesis, इस वजह से न्यूक्लियस के नंबर बढ़ जाते हैं। और एग्जाम्पल, एग्जाम्पल होता है कोकोनट का जो वाटर होता है कैप्सुला के अंदर या फिर कॉटन के अंदर, मेज के अंदर और कोकोनट के वाटर के अंदर, ये आपको फ्री न्यूक्लियर टाइप के डिवीजन देखने को मिलते हैं। या फिर मैं कह सकता हूं कि हमें एंडोस्पर्म का जो मोस्ट कॉमन टाइप है न्यूक्लियर एंडोस्पर्म, ये देखने को मिलता है। अब अगर every karyokinesis followed by cytokinesis होता है, मतलब क्या हुआ, ये कैरियोकाइनेसिस हो गया फॉलो बाय साइटोकाइनेसिस, उसके बाद में फिर से कैरियोकाइनेसिस होंगे और फॉलो बाय क्या हो रहा है, साइटोकाइनेसिस। सेल वॉल का फॉर्मेशन हर कैरियोकाइनेसिस के बाद में होता जाएगा। सो, उसे कहा जाता है cellular endosperm. Again example coconut, but coconut का जो व्हाइट वाला पार्ट होता है जिसे खोपरा कहा जाता है, वो सेलुलर एंडोस्पर्म होता है, और जो व्हाइट वाला पार्ट नहीं है, जो लिक्विड है, जो वाटर है, या फिर जैसे कोकोनट मिल्क के नाम से भी जानते हैं, ये फ्री न्यूक्लियर एंडोस्पर्म है। तो दो हो गए एंडोस्पर्म, एक न्यूक्लियर और दूसरा सेलुलर। सेलुलर में अदर एग्जांपल पिटूनिया, दतूरा, ये अदर एग्जांपल है। और एक वर्ड आता है हेलोबियल एंडोस्पर्म। ये क्या होता है हेलोबियल एंडोस्पर्म? तो इसे हम कहेंगे mixing of both. Helobial endosperm दोनों का मिक्सअप फॉर्म होता है, जो हेलोबियल्स ऑर्डर में आपको देखने को मिलते हैं। एग्जाम्पल आप कह सकते हो Helobiales order of monocot. Monocot के अंदर ऑर्डर होता है हेलोबियल्स, जिसमें देखने को मिला। क्या होता है इसके अंदर? सिंपल है कि पहले न्यूक्लियस ने किया कैरियोकाइनेसिस, तो दो न्यूक्लियस स्टेज आ गई, दो सेल बन गई, एक छोटी और एक बड़ी सेल। इनमें से वन सेल बिहेव लाइक करती है फ्री न्यूक्लियर डिवीजन करती है, behave like free nuclear endosperm, और दूसरी जो सेल होती है वो सेलुलर टाइप के डिवीजन करती है, जिसमें continue karyokinesis followed by cytokinesis. तो पहले क्या हुआ? पहले हुआ कैरियोकाइनेसिस, दो न्यूक्लियस स्टेज आ गई, फिर हो गया साइटोकाइनेसिस, सेल वॉल फॉर्म हो गई, एक बड़ी और एक छोटी सेल आ गई।
अब दोनों में से एक सेल फ्री न्यूक्लियर बिहेवियर और एक सेल सेलुलर बिहेवियर शो करती है, और आप दोनों का मिक्सिंग बता रहे हो तो इसे कहा जाता है हेलोबियल एंडोस्पर्म, जो हेलोबियल्स ऑर्डर में आपको देखने को मिल जाता है। तो बच्चा ये तीन टाइप के एंडोस्पर्म होते हैं। बट अगर मैं नीट के एग्जाम की बात करूं, पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं बात करूं, तो मोस्ट कॉमन वर्ड होते हैं न्यूक्लियर एंडोस्पर्म, और उसके बाद में कौन सा आता है, सेलुलर एंडोस्पर्म। तो बच्चा टाइप्स ऑफ एंडोस्पर्म के बाद में हम पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट में आगे बढ़ते हैं और हम बात करते हैं एम्ब्रियो के बारे में। ठीक है, एम्ब्रियो हम कहते हैं कि जो जाइगोट होता है, जो टू एन स्ट्रक्चर होता है, वो डेवलप होता है, जाइगोट के डिवीजन होते हैं, है ना, माइटोटिक डिवीजन होते हैं और एम्ब्रियो का फॉर्मेशन होता है। अब ये एम्ब्रियो फर्दर डेवलप होता है, but before that certain amount of endosperm का फॉर्म होना जरूरी होता है। एम्ब्रियो के जो डेवलपमेंट के प्रोसेस होते हैं उसे हम एम्ब्रियोजेनी के नाम से जानते हैं। क्या बोलते हैं उसको आप? Embryogeny. The development process of embryo is called embryogeny. ये जो एम्ब्रियोजेनी होती है, इसके जो इनिशियल प्रोसेस होते हैं, ये चाहे मोनोकॉट प्लांट हो और चाहे डाइकॉट प्लांट हो, इनिशियल प्रोसेस दोनों के अंदर सेम आपको देखने को मिलते हैं। अब हम कहते हैं कि जो जाइगोट है, याद कीजिए माइक्रोपाइलर एरिया, माइक्रोपाइलर एरिया जहां से पोलन ट्यूब एंटर करती है, मेल गैमेट को रिलीज करती है सिनर्जिड्स में, वहां पे एक्सेल लोकेटेड होता है, फर्टिलाइजेशन होता है, जाइगोट बनता है। इसका मतलब towards the micropylar area zygote located होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। तो वहीं पे जो जहां पे जाइगोट होगा उसी क्षेत्र में, उसी एरिया की तरफ डेवलपमेंट होंगे, एम्ब्रियोजेनी के प्रोसेस होते हैं। तो अगर आपसे कोई बोल दे, कोई क्वेश्चन कर ले कि किधर, कौन से एरिया में, माइक्रोपाइलर या चला जा, कहाँ पे हो रही है एम्ब्रियोजेनी, तो आपका आंसर होगा कि जो एम्ब्रियोजेनी है ये माइक्रोपाइलर क्षेत्र की तरफ होती है। क्लियर? नाउ यहां पर आप देखो, हमने कहा है कि जो डेवलपमेंट होता है एम्ब्रियो के जाइगोट से, इसको हम एम्ब्रियोजेनी कहते हैं। फिर हम कहते हैं कि एम्ब्रियो जो होता है वो माइक्रोपाइलर एंड की तरफ डेवलप होते हैं जहां पे जाइगोट लोकेटेड है। सिंपल। फिर हमने क्या कहा था कि ज्यादातर जाइगोट डिवाइड होते हैं जब एक certain amount of endosperm form होता है और एक ही टाइप का एडेप्टेशन होता है, ताकि वो एंडोस्पर्म क्या करे, डेवलपिंग एम्ब्रियो को nutrition प्रोवाइड करने की एश्योरेंस दे दे। ठीक है कि भाई अब हम तुम्हें खाना दे देंगे, तुम आगे एम्ब्रियोजेनी कर लो, तुम डेवलप होने के प्रोसेस कर लो। इट मींस एंडोस्पर्म डेवलपमेंट कब होगा, एंडोस्पर्म कब बनेगा, इसका मतलब बिफोर एम्ब्रियो डेवलपमेंट, कोई खाना तो उसको चाहिए, तो एम्ब्रियो के डेवलपमेंट से पहले एंडोस्पर्म डेवलप होना नेसेसरी होता है, चाहे एक सर्टेन अमाउंट, एक छोटी सी अमाउंट ही क्यों ना बने, बट होना जरूरी होगा। क्लियर? फिर हम कहते हैं कि जो अर्ली स्टेज है वो दोनों के अंदर सिमिलर होती है, दोनों के अंदर कॉमन होती है। सी दिस डायग्राम, आप देख सकते हो कि जो एम्ब्रियो डेवलपमेंट के प्रोसेस होते हैं जिसमें जाइगोट हमने कहा था डिवाइड होता है एम्ब्रियो को फॉर्म करने के लिए। जब क्या होता है, जाइगोट के डिवीजन होते हैं तो दो सेल स्टेज का फॉर्मेशन होता है। तो यहां पर आपको दिखाई दे रहा है एक फर्टिलाइज्ड एग है। इस फर्टिलाइज्ड एग ने क्या किया, जब निषेचन किया, जाइगोट बनाया और जाइगोट ने डिवाइड किया, तो जब जाइगोट डिवाइड करता है तो दो सेल स्टेज का फॉर्मेशन होता है, एपिकल सेल और बेजल सेल, है ना। एपिकल सेल्स छोटी, बेजल सेल्स बड़े साइज की होती है। फिर ये जो एपिकल सेल्स है ये डिवाइड करते हैं, इसमें ट्रांसवर्स डिवीजन होते हैं। इसके अंदर आप कह सकते हो कि जब लॉन्गिट्यूडनल डिवीजन होते हैं तो हम कहते हैं आठ सेल स्टेज का फॉर्मेशन होता है, ग्लोबुलर एम्ब्रियो वगैरह बनते हैं, ऑक्टेंट स्टेज का फॉर्मेशन होता है। लेकिन जो बेजल वाला पार्ट है, जो अनदर पार्ट है, जो अनदर सेल है, ये कंटिन्यू डिवीजन करता जाता है और एक स्टेज फॉर्म करता है, एक लॉन्ग स्टेज फॉर्म करता है जिसे सस्पेंसर कहा जाता है। तो इस साइड में तो आपको सस्पेंसर दिखाई दे रहा है और ऊपर वाली साइड्स के अंदर ये वाले पार्ट जो आपको ग्रीन कलर में दिखाई दे रहे हैं, डार्क ग्रीन कलर में, ये एम्ब्रियोनल पार्ट होता है। क्वेश्चन आता है कि जो सस्पेंसर होता है ये कितनी सेल स्टेज का होता है डाइकॉट्स के अंदर? तो सस्पेंसर डाइकॉट के अंदर six to ten cell stage में फॉर्मेशन होता है। क्लियर? अभी जो सस्पेंसर है इसका जो एपिकल पार्ट है, ये वाला पार्ट जहां पे एक बड़ी सेल्स आपको दिखाई दे रही है इस डायग्राम के अंदर, इसे हम कहते हैं बड़ी वाली सेल्स को वेसिकुलर। क्या बोलते हैं इसको आप? वेसिकुलर, या फिर इसे कहा जाता है हॉस्टेरिया, वेसिकुलर या हॉस्टेरिया। क्वेश्चन आता है सस्पेंसर क्या करता है? तो सस्पेंसर क्या करता है, एम्ब्रियो को धक्का देने का, पुश करने का काम करता है टुवर्ड्स किसके तरफ, एंडोस्पर्म की तरफ धक्का देता है। ठीक है, उसके बाद में कंटिन्यू फर्दर डेवलपमेंट होते जाते हैं और हम कहते हैं कि हमें एम्ब्रियो ग्लोबुलर शेप में, हमें एम्ब्रियो हार्ट शेप के अंदर देखने को मिलता है। एंड द लास्ट एक मैच्योर एम्ब्रियो आपको दिखाई दे रहा है, एक मैच्योर एम्ब्रियो आपको सीन हो रहा है। ठीक है, तो सीक्वेंस एनसीईआरटी की याद करो जिसमें आपको बोलते हैं कि पहले ग्लोबुलर एम्ब्रियो, फिर हार्ट शेप के embryo and then mature embryo का फॉर्मेशन होता है। तो चलिए हम इसको थोड़ा और एक्सप्लेन करते हैं कि किस टाइप से ये डेवलपमेंट के प्रोसेस हो रहे थे। तो हम कह रहे थे कि सिंपल, सबसे पहले जाइगोट माइटोटिक डिवीजन करता है, और एम्ब्रियो को फॉर्म करता है। एक दो सेल स्टेज का फॉर्मेशन होता है, एम्ब्रियो फॉर्मेशन होता है, ठीक है। इन दो सेल स्टेज एम्ब्रियो फॉर्मेशन में एक साइड के अंदर तो आठ सेल स्टेज फॉर्म होती है, जिसे हम कहते हैं ऑक्टेंट एम्ब्रियो का फॉर्मेशन होता है। फिर एक long tube like structure develop होना स्टार्ट होती है, और जो long tube like structure develop होना स्टार्ट होती है उसे हम कहते हैं कि कौन सा स्ट्रक्चर फॉर्म हो रहा है, सस्पेंसर, है ना। फिर आप कहना कि इसका सस्पेंसर का जो एक सेल होता है, सबसे बड़ा वाला सेल होता है, इसके नाम याद कर लेना, इसे बड़ी वाली सेल्स को वेसिकुलर या दूसरा नाम इसे हॉस्टेरिया कहा जाता है। क्या बोलते हैं बच्चा इसको? हॉस्टेरिया। और जो यहां पर एक छोटी सेल होती है इसे कहा जाता है अनदर नेम हाइपोफाइसिस। हाइपोफाइसिस। मेन बात यह होगी कि इसकी बड़ी वाली सेल का नाम है ना वेसिकुलर। दूसरा बात कि डाइकॉट के अंदर कितनी सेल स्टेज का होता है सस्पेंसर, तो 6 से 10 का होता है। करता क्या है, तो ये पुश करता है, धक्का देता है, किसको, एम्ब्रियो को, किसकी तरफ, एंडोस्पर्म की तरफ, सिंपल। एंड then जब हम इसमें आगे बढ़ते हैं, इस डेवलपमेंट के प्रोसेस के अंदर जब हम आगे जाते हैं, तो अब आप कहोगे कि जो टिपिकल डाइकॉट्स एम्ब्रियो होते हैं इसके अंदर एक एम्ब्रियोनल एक्सिस देखने को मिलता है और दो कोटाइलिडॉन, ये कुछ इस टाइप से स्ट्रक्चर होती है। ये एम्ब्रियोनल एक्सिस है और इसमें हमें दो कोटाइलिडॉन देखने को मिलते हैं। ये एम्ब्रियोनल एक्सिस है और ये 1 और 2 कोटाइलिडॉन है। कोटाइलिडॉन जिसको आप एम्ब्रियोनिक लीफ स्ट्रक्चर कहते हो। क्वेश्चन आता है कि कोटाइलिडॉन होता है क्या, ज्यादातर बच्चे कह देते हैं कि रिजर्व फूड मटेरियल रखता है, तो ये तो बच्चा इसका काम है, फंक्शन है कि कोटाइलिडॉन जो बीज पत्र होते हैं ये रिजर्व फूड मटेरियल रखता है, जो सीड जर्मिनेट हो रहा है या फिर हम कह सकते हैं जो नवोद्भिद आते हैं, जो सीडलिंग आते हैं, इसके लिए फूड देने का काम करते हैं। बट है क्या, what is the definition of this cotyledon? तो आप कहना कि ये जो कोटाइलिडॉन होता है ये एम्ब्रियोनिक, क्या बोलोगे इसको आप, एम्ब्रियोनिक लीफ होती है। क्या होती है? एम्ब्रियोनिक लीफ, जो क्या करता है? रिजर्व फूड रखता है, ठीक है। तो दो कोटाइलडॉन हो गया, एम्ब्रियोनल एक्सिस हो गया। अब क्या होता है कि जो एम्ब्रियोनल एक्सिस है, इसमें जो कोटाइलडॉन के ऊपर वाला पार्ट है, मतलब आप कह दो एक रीजन ये है और दूसरा रीजन ये है, तो जो अपर रीजन होता है कोटाइलडॉन से ऊपर वाला रीजन होता है, उसे कहा जाता है एपिकोटाइल। क्या बोलते हैं? एपिकोटाइल। और जो बेस की तरफ रीजन होता है उसे कहते हैं हाइपोकोटाइल। तो मतलब जो नीचे वाला एरिया है वो हाइपो हुआ और ऊपर वाला एरिया एपी हुआ, एपिकोटाइल और हाइपोकोटाइल। अब ऊपर वाले एरिया, एपिकोटाइल वाले एरिया जो होते हैं एक्सिस के, वो प्लूमुल एलोंगेट करवाते हैं, परोह भाग का विकास करवाते हैं। नीचे हाइपोकोटाइल, नीचे क्या जाती है? रूट जाती है। तो हाइपोकोटाइल एरिया से रूट डेवलप होता है, रूट टिप का फॉर्मेशन होता है, रेडिकल पोर्शन होते हैं, ठीक है, और प्लूमुल वाले एरिया से शूट का फॉर्मेशन होता है। तो कुल मिला के कहने का मीनिंग हो गया कि the portion of embryonal axis above the level of cotyledon, above the level of cotyledon, this is called epicotyl. और एपिकोटाइल जो क्या कर रहा है, plumule formation, stem tip formation में हेल्प करता है। और जो लेवल ऑफ कोटाइलडॉन में नीचे है, बेस की तरफ है, उसे कहा जाता है hypocotyl. Hypocotyl part radicle formation, root formation, root tip formation में हेल्प करता है। और रूट टिप के ऊपर कवरिंग होती है, ये टिप है, टिप के ऊपर ढक्कन है, कवर है, जिसे रूट कैप कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसको? Root cap. जब ये रूट वाटर की सर्च में नीचे जा रही है, जमीन में जा रही है, तो वहां पर क्या है, नीचे रॉक सब्सटेंस होंगे, सॉइल के पार्टिकल होंगे। तो रूट के टिप को क्या करना है, प्रोटेक्शन करना है, सुरक्षा देनी है, तो वो कौन करता है, रूट कैप करता है। तो root tip covered by root cap. लेकिन अगर यही प्लांट पानी में होते, पानी में होते हैं तो फिर उनको तो कहीं सर्च करने नहीं जाना, एक्वेटिक प्लांट है, उनको वाटर की सर्च में कहीं जाना नहीं होता, तो they don't have root cap. तो in the aquatic plant root tip do not covered by root cap होता है। तो फिर क्वेश्चन आता है, मॉर्फोलॉजी का क्वेश्चन बन गया, एनाटॉमी में क्वेश्चन बन गया कि जो रूट कैप नहीं है एक्वेटिक प्लांट में, तो फिर यहाँ रूट कैप की जगह कुछ और है। Yes, they have the root pocket. Root pocket होता है एक्वेटिक प्लांट में जो बयोन्सी फोर्स प्रोवाइड करवाते हैं या फ्लोटिंग करने में, पानी में स्विमिंग करने में इन एक्वेटिक प्लांट को हेल्प कर देते हैं। तो अभी हम बात कर रहे हैं इस डाइकोट एम्ब्रियो की, जिसे हमने कहा एम्ब्रियोनल एक्सिस था, जिसमें हमने कहा दो कोटाइलडॉन था, एपिकोटाइल रीजन थे और हाइपोकोटाइल रीजन थे। तो सी दिस डायग्राम, अब इस डायग्राम को देखिए, एक टिपिकल डाइकोट एम्ब्रियो है, ये एक मैच्योर एम्ब्रियो का डायग्राम है, एनसीईआरटी से लिया गया डायग्राम है।
जो कि आपके NEET के एग्जाम वाले पूछ लेते हैं। लेबलिंग करने का बात कर सकते हो कि करेक्ट लेबलिंग करके दिखाओ कि क्या होगा। तो आप इस डायग्राम को देखो, इसके अंदर आपको यहां पर अपर एरिया के अंदर जो एपिकोटाइल रीजन होता है जहां से प्लूमुल निकलता हुआ दिखाई दे रहा है, नीचे हाइपोकोटाइल एरिया में आपको रेडिकल दिखाई दे रहा है, और रेडिकल के ऊपर आप कह सकते हो कि जो रेडिकल का पोर्शन है, जो रेडिकल होता है, इसे इलोंगेशन होता है रूट का, और रूट टिप कवर्ड बाय आपको क्या दिखाई दे रहा है, रूट कैप, है ना। तो रेडिकल रूट का एलोंगेशन करवाता है और प्लूमुल शूट पार्ट को इलोंगेट करवाता है। इसके अलावा आपको वन और टू कोटाइलिडॉन दिखाई दे रहे हैं जो रिजर्व ऑफ फूड मटेरियल रखते हैं, जो एम्ब्रियोनिक लीफ स्ट्रक्चर होती है। तो इस डायग्राम माइंड में फिक्स कर लेना, क्यों? क्योंकि लेबलिंग पूछी जाती है। क्लियर है? बहुत सिंपल सा डायग्राम है। अब हम बात करते हैं मोनोकॉट के एम्ब्रियो की। मोनोकॉट एक बीजपत्री, इसके अंदर मोनोकॉट का मतलब इसमें मोनोकोटाइलिडॉन, सिंगल कोटाइलिडॉन देखने को मिलेगा। डाइकॉट्स के अंदर दो कोटाइलिडॉन, मोनोकॉट के अंदर सिंगल कोटाइलिडॉन, मेज इसका एग्जांपल होता है। फिर हम कहते हैं कि इनिशियल स्टेज जो थी वो तो इक्वल थी, सिमिलर थी, डेवलपमेंट की शुरुआती प्रोसेस दोनों में सेम होते हैं। हम ये कहते हैं कि जो मोनोकॉट होता है they have only one cotyledon, केवल एक कोटाइलिडॉन होता है। इसमें क्या होता है कि जो एम्ब्रियोनल पार्ट होता है मेज के अंदर, हम डायग्राम देखेंगे कि इसके अंदर एम्ब्रियोनल पार्ट होता है वो एक कॉर्नर पे जाके अरेंज हो जाता है, यहां इस एरिया में अरेंजमेंट हो जाता है और उसको हम कहते हैं स्कुटेलम। ये सिल्ड शेप स्ट्रक्चर होती है, स्कुटेलम होता है। तो in the grass family cotyledon जो है उसको स्कुटेलम कहा जाता है, और जो सिचुएटेड होता है एक साइड के अंदर, एम्ब्रियोनल एक्सिस के एक साइड के अंदर ही लोकेटेड होते हैं। तो ग्रास मोनोकॉट कोटाइलिडॉन इसका स्कुटेलम है, एक साइड के अंदर, लेटर साइड के अंदर एक्सिस के लोकेटेड होता है। फिर हम कहते हैं कि एम्ब्रियोनल एक्सिस के अंदर जो रेडिकल रीजन है वही रूट टिप को फॉर्म करता है, और ऊपर वाला रीजन जो कौन सा एपिकोटाइल वाला रीजन वो क्या करता है, शूट के फॉर्मेशन में हेल्प करता है। वो तो कॉमन बात होगी एम्ब्रियोनल एक्सिस के अंदर। फिर हम कहेंगे कि इसमें रूट का टिप और शूट का टिप कवर्ड होता है कुछ लेयर से, लेयरिंग होती है प्रोटेक्टिव। तो वर्ड आता है कॉलियोराइजा और एक वर्ड आता है कॉलियोप्टाइल। कॉलियोराइजा, कॉलियोप्टाइल और कॉलियोराइजा में आप यहां से याद कर सकते हो कि कॉलियोराइजा रेडिकल के प्रोटेक्टिव सीथ होता है, रेडिकल का कवर होता है जिसे कॉलियोराइजा कहते हैं। एक्चुअल में क्या होता है, यहां नीचे की तरफ आपको रेडिकल रीजन देखने को मिलता है और यहां ऊपर प्लूमुल, ठीक है।
प्लूमुल का ऐसा कवर है और रेडिकल के पास भी कवर है, तो प्लूमुल का कवर कॉलियोप्टाइल है, कॉलियोप्टाइल है, और जो रेडिकल की कवरिंग है इसे कॉलियोराइजा कहा जाता है। यहां पर एक एम्ब्रियो के पार्ट है और इनके बाहर एक लेयर है, एंडोस्पर्म के बाहर लेयर है सॉरी, जिसे हम कहते हैं कौन सी लेयर, एल्यूरोन लेयर, प्रोटीन की बनी लेयर, थ्री एन स्ट्रक्चर, जो क्या करती है इस एंडोस्पर्म को इस एम्ब्रियो से सेपरेट करने में हेल्प करती है। क्लियर, कोई दिक्कत यहां तक? फिर आप देखिए यहां पे हमने क्या लिखा, epicotyl has a shoot apex and a few leaf primodia enclosed in a hollow foliar structure covering, जिसे कहा जाता है coleoptile. The outer covering of the endosperm separate the embryo, a proteinaceous layer, जिसे कहा जाता है एल्यूरोन लेयर। तो मोनोकॉट के अंदर इन लेयरिंग पे क्वेश्चन आते हैं कि कॉलियोराइजा, कॉलियोप्टाइल और एल्यूरोन लेयर किस किस का लेयर है, क्या क्या है ये, ठीक है, सिंपल है। तो अब आप देखिए इस डायग्राम को, ये डायग्राम आपको क्या दिखा रहा है, जो कि हम कहते हैं मोनोकॉट का एक सेक्शन की हम बात करें, साइड की बात करें, मोनोकॉट के अंदर ग्रास के अंदर हम बात कर रहे हैं, ठीक है। यहां इस डायग्राम के अंदर आपको एक दिखाई दे रहा है स्कुटेलम वाला पार्ट। स्कुटेलम जो हमने कहा था लेटरल साइड्स के अंदर लोकेटेड होते हैं, कोटाइलडॉन वाले पार्ट, एमिनल पार्ट, ठीक है। फिर आपको दिखाई दे रहा है coleoptile, coleoptile covering of plumule होता है। फिर यहां पे आपको दिखाई दे रहा है कॉलियोराइजा, जिसे हम कहते हैं रेडिकल कवर, रेडिकल की कवरिंग। एक वर्ड आता है एपिब्लास्ट। एपिब्लास्ट क्या होता है? तो क्या होता है कि मोनोकॉट के अंदर ओनली वन कोटाइलिडॉन है, तो जो अनदर कोटाइलिडॉन होता है जो डाइकोट्स में होता है, मोनोकोट्स में नहीं दिखाई देता, तो उसका जो अनदर कोटाइलिडॉन जिसका रिमेन्स होता है, है ना, जो आपको यहां नहीं दिखाई देता मोनोकॉट के अंदर, उसे कहा जाता है एपिब्लास्ट। एपिब्लास्ट सेकंड कोटाइलिडॉन्स का रिमेन पार्ट है ना। बाकी आप देखिए यहाँ पे कॉलियोप्टाइल है तो इधर सूट एपेक्स होगा, इधर कॉलियोराइजा है तो यहाँ पे रूट एपेक्स होंगे, रेडिकल होंगे, रूट कैप होंगे। तो यहाँ इस डायग्राम के अंदर आपको क्लियरली शो किया जा रहा है स्कुटेलम जो वन कोटाइलिडॉन है और अनदर कोटाइलिडॉन जिसे हम एपिब्लास्ट के नाम से जानते हैं। क्लियर? तो ये डायग्राम भी आपकी एनसीईआरटी में दिया गया है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब एक वर्ड जो नीट में पूछा गया था, एक वर्ड आता है पेरिस्पर्म, हिंदी में इसे कहते हैं परिभ्रूणपोष्य।
क्या होता है कि हम कहते हैं कि जो न्यूसेलस होता है, जो ओव्यूल का मेन बॉडी होता है, है ना, और ये ओव्यूल किसमें चेंज होता है, सीड के अंदर, तो न्यूसेलस भी सीड में चेंज हो गई। बट कुछ सीड ऐसे होते हैं जिसके अंदर न्यूसेलस परसिस्टेंट फॉर्म में, रिमेन फॉर्म में प्रेजेंट होता है। तो दो सीड जिसमें आपको न्यूसेलस देखने को मिलता है, ऐसे सीड को हम कहते हैं पेरिस्पर्म। क्या बोलते हैं ऐसे सीड? पेरिस्पर्म। और वो सीड जो पेरिस्पर्म होते हैं, इसमें आपको परसिस्टेंट नेचर के अंदर न्यूसेलस प्रेजेंट मिलेगा, परसिस्टेंट फॉर्म के अंदर न्यूसेलस प्रेजेंट मिलेगा। नीट में क्वेश्चन भी आया था कि पेरिस्पर्मिक सीड क्या होते हैं, तो आपका आंसर सिंपल था कि ये सीड वो सीड होते हैं जिसमें न्यूसेलस परसिस्टेंट फॉर्म के अंदर प्रेजेंट होता है। एग्जाम्पल पे अगर आपको बात करनी हो कि परसिस्टेंट फॉर्म में जो न्यूसेलस है, जो पेरिस्पर्मिक सीड है, इसके एग्जाम्पल क्या, तो आप कहना कि बहुत सिंपल एग्जाम्पल। इसके एग्जाम्पल होता है एक तो ब्लैक पेपर, काली मिर्च, और दूसरा होता है बीट या चुकंदर। तो ये जो काली मिर्च होता है, ब्लैक पेपर, और जो बीट होते हैं, ठीक है, ब्लैक पेपर को हम कहते हैं पाइपर नाइग्रम। तो इनमें आप देखिए आपको क्या मिलेगा, पेरिस्पर्मिक सीड देखने को मिल जाएँगे। क्लियर? एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है, एग्जाम्पल नीट में पूछे गए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम थोड़ी सीड पे और चर्चा करते हैं। सीड, पहली बात तो इसे कहा जाएगा कि जो सीड होता है ये रिजल्ट ऑफ sexualreproduction होता है। मतलब जब sexual reproduction होता है तो उसका लास्ट रिजल्ट सीड होता है, और जो सीड होते हैं ये टू वन स्ट्रक्चर होती है, डिप्लॉइड स्ट्रक्चर होती है। और सीड का अगर आपसे कोई डेफिनेशन पूछे तो आप कहना कि फर्टिलाइज्ड ओव्यूल होता है। ठीक है, सीड क्या होता है? Fertilised ovule. जब ओव्यूल का फर्टिलाइजेशन होता है, जब ओव्यूल का क्या हुआ, फर्टिलाइजेशन हुआ, तो ओव्यूल का हर एक पार्ट सीड के किसी एक पार्ट के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। तो हम कहते हैं कि ओव्यूल के पास में इंटेग्यूमेंट होता है, तो सीड के पास में सीड कोट होता है। इंटेग्यूमेंट दो होते हैं, आउटर और इनर इंटेग्यूमेंट। तो सीड कोट भी दो है, outer layer inner layer. Outer layer को टेस्टा कहते हैं और इनर लेयर को टेगमन कहते हैं। तो आउटर इंटेग्यूमेंट टेस्टा बनाता है और इनर इंटेग्यूमेंट टैगमन बनाता है। फिर ओव्यूल के पास में पोर था ना, जिसे माइक्रोपाइल कहा था, जहाँ से पॉलन ट्यूब एंटर हो गई थी, हुई थी। तो यहाँ इस सीड के पास में भी माइक्रोपाइल होता है, माइक्रोपाइल के अंदर कोई चेंज देखने को नहीं मिलेगा। आप यहाँ पर इसको सीड पोर कह सकते हो। और जो सीड पोर होते हैं, जो एक्चुअल में माइक्रोपाइल है, जिसके थ्रू सीड आउटर एनवायरनमेंट से मॉइस्चर, वाटर, ऑक्सीजन इन सबको प्राप्त करते हैं, तो माइक्रोपाइल में कोई चेंज देखने को नहीं मिलेगा। ठीक है, ओव्यूल के पास में याद कीजिए कि स्ट्रक्चर होती है हाइलम। सीड के पास भी एक स्क्वायर की फॉर्म में, एक छोटी खांच की फॉर्म में हाइलम देखने को मिल जाता है, नो चेंज। और हाइलम क्या करता है, सीड को फ्रूट वॉल से, जो फल की भित्ति होती है, इसे कनेक्ट करने का कार्य करता है। क्लियर? तो देखिए हम कहते हैं कि एक जो टिपिकल सीड होता है, इसमें सीड कोट है, इसमें कॉटालिडॉन है और इसमें एम्ब्रियोनल एक्सिस होता है। अब इस डायग्राम को देख लीजिए, यहाँ पे आपको सीड कोट देखने को मिल रहा है। सीड कोट जो दो होते हैं, टेस्टा और टेगमन, कॉटालिडॉन आपको देखने को मिल रहा है और इसका ये एम्ब्रियो का पार्ट है, है ना, जिसपे हम आगे और चर्चा करेंगे एम्ब्रियो के नंबर पे भी। अभी हम केवल किसकी बात कर रहे हैं, केवल सीड की बातें हो रही है। ठीक है, फिर हम कहते हैं कि जो डाइकॉट सीड होता है, इसके अगर आपसे स्ट्रक्चर पूछा जाए डाइकॉट सीड की, तो इसके आउटरमोस्ट कवरिंग को हम सीड कोट कहते हैं। और आउटरमोस्ट कवरिंग जो सीड कोट है, आउटरमोस्ट कवरिंग जो सीड कोट है, इसके अंदर आउटर कवर टेस्टा होता है और इनर कवर क्या होता है, अभी हमने कहा भी था, टेगमन होता है। टेस्टा आउटर इंटेगुमेंट से बन रहा है और टेगमन इनर इंटेगुमेंट से बनता है। ठीक है, फिर एक वो पोर बताया था मैंने, सीड कोट पे होता है, वो पोर क्या होता है, उसको आप क्या कहते हो, सीड पोर या माइक्रोपाइल होता है। माइक्रोपाइल में कोई चेंज नहीं आता। तो हम कह रहे हैं कि एक हाइलम भी होता है। हाइलम जो हमने कहा था क्या करता है, इस सीड को फ्रूट वॉल से कनेक्ट करने में हेल्प करता है, है ना। ये स्ट्रक्चर आपको देखने को मिल जाती है। क्लियर है। और दूसरा वाला पोर्शन वो क्या कर रहा था, कौन ऑक्सीजन की एंट्री करवा रहा था, कौन मॉइस्चर की एंट्री करवा रहा था, तो आपका आंसर क्या होगा, सीड पोर। और ये कहां से डेवलप होते हैं, माइक्रोपाइल एरिया से डेवलप होते हैं। क्लियर। नाउ अब हम कहते हैं कि above the hilum micropyle region enter होता है, इसे आप सीड पोर के नाम से जानते हो। ठीक है, और इसके अलावा इसके अंदर आपको एम्ब्रियो है, एम्ब्रियोनल एक्सिस है, दो कोटालिडॉन है, ये सब देखने मिल रहे हैं। सीड जो रिजर्व फूड रखता है, रिजर्व फूड मेटल रखता है, इसके कोटालिडॉन के अंदर स्टोर करते हैं अपने फूड को। और इसके अलावा जो दो एंड है इसके एम्ब्रियोनल एक्सिस के, वो रेडिकल और प्लूमुल को एलोंगेट करवाता है।
सिंपल, दो कौन से, एक हाइपोकोटाइल वाला पार्ट और एक एपिकोटाइल वाला पार्ट। हाइपोकोटाइल वाला पार्ट प्लूमुल और दूसरा पार्ट एपिकोटाइल, सॉरी एपिकोटाइल वाला पार्ट प्लूमुल और हाइपोकोटाइल वाला पार्ट क्या करता है, रेडिकल का इलोंगेशन करवाता है। सी दिस डायग्राम, आपको यहाँ पर सीड के पार्ट दिखाई दे रहे हैं, एक कोटाइलडॉन के एरिया दिखाई दे रहे हैं जो फूड स्टोर करता है। इसके अंदर एम्ब्रियो आपको देखने को मिलता है, इसके अंदर आपको सीड कोट देखने को मिलता है, है ना। इसमें ये सीड कोट प्रोटेक्शन लेयर करते हैं, प्रोटेक्टिव करने का काम करते हैं, जो टेस्टा और टेगमन से मिलकर बने होते हैं। क्लियर? बहुत सिंपल है, यही सिंपल से ऐसे ही क्वेश्चन आपसे नीट में पूछे जाते हैं कि आउटर इंटेगुमेंट का फ्यूचर, इनर इंटेगुमेंट का फ्यूचर। अब हम कहते हैं कि जो मोनोकॉट होता है, मोनोकॉट जैसे कि हमने पहले भी चर्चा की थी कि नॉन एंडोस्पर्मिक होते हैं, सॉरी जो मोनोकॉट होता है, नॉट नॉन एंडोस्पर्मिक, मोनोकॉट होता है ये तो एंडोस्पर्मिक होते हैं, और जो डाइकॉट होते हैं वो नॉन एंडोस्पर्मिक होता है। बट यहां हम कहते हैं कि जो मोनोकॉट है इसके अंदर एक एक्सेप्शन केस आता है ऑर्किड का। किसका केस आता है? ऑर्किड का। ऑर्किड जो होते हैं ये कैसे होते हैं? नॉन एंडोस्पर्मिक होते हैं। एक्सेप्शन केस है ऑर्किड, नॉन एंडोस्पर्मिक होते हैं, ठीक है। फिर हम कहते हैं कि जो सीड्स ऑफ मेज होते हैं इसके अंदर जो सीड कोट होता है वो मेम्ब्रेनस होता है और ये जनरली फ्रूट वॉल के साथ, किसके साथ? फ्रूट वॉल के साथ फ्यूज्ड होता हुआ दिखाई देता है। आप देखिए इमेज के डायग्राम में इसका जो वॉल होता है वो आपके फ्रूट कोट के साथ आपको फ्यूज्ड होता हुआ दिखाई दे रहा है। आप इमेज को देख के इसके बारे में आराम से चर्चा कर सकते हो, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि जो मोनोकॉट सीड है, इस मोनोकॉट सीड के अंदर एंडोस्पर्म मिलता है, बल्कि होता है, स्टोर फूड होता है। मोनोकॉट मेज वाला एग्जांपल, स्टोरेज फूड होता है, इसके अंदर एंडोस्पर्मिक सीड होता है ये, ठीक है। या फिर हम कह सकते हैं कि जो मोनोकॉट होता है इसके अंदर जो कवरिंग होती है, नीट में कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, हमने पहले भी चर्चा कर ली कि ये कवरिंग एंडोस्पर्म का कवर एल्यूरॉन लेयर होता है और कैसा होता है, प्रोटीनियस लेयर होती है, थ्री एन लेयर होती है और डेवलपिंग एम्ब्रियो को क्या करती है, एंडोस्पर्म से सेपरेट करने का काम करती है। सेपरेट एम्ब्रियो कहां से, फ्रॉम एंडोस्पर्म। तो नीट वालों ने दो टाइप के क्वेश्चन पूछे थे, एल्यूरोन लेयर का प्लोइडी, सिंपल सा क्वेश्चन थ्री एन। एक क्वेश्चन था a proteinous layer which is present in between endosperm and embryo. A proteinous layer which is present in between endosperm and embryo, the name of this layer. तो आंसर हो जाएगा एल्यूरोन लेयर। या फिर क्वेश्चन हो गया एक और, एल्यूरोन लेयर मेड अप बाय, तो आंसर हो जाएगा प्रोटीन। या एल्यूरोन लेयर का प्लोइडी लेवल, तो आंसर हो जाएगा थ्री एन इसका प्लोइडी लेवल होता है। तो ध्यान रखना इसको, बहुत सिंपल सिंपल से बहुत बेसिक से क्वेश्चन नीट में पूछे जाते हैं। तो नीट के एग्जाम के अंदर बायो का जो मेन परसेंटेज है, जो 50% वाला पार्ट बायो है, उसके अंदर हम कम से कम आउट ऑफ हम कह सकते हैं कि जो 360 है कम से कम हम लेके आ सकते हैं 340, 350 मार्क्स तक बहुत आराम से, ठीक है। अब हम चर्चा करते हैं कि जो एम्ब्रियो होता है मोनोकॉट के अंदर, जो एम्ब्रियो वाला पार्ट होता है, इसके सीड्स के अंदर जो एम्ब्रियो के पार्ट होते हैं वो स्मॉल साइज के होते हैं और एक ग्रूव के अंदर, एक कॉर्नर के अंदर लोकेटेड होते हैं, है ना। और जिसमें हमने कहा था कि एक सील्ड शेप का कॉटिलेडॉन होता है मोनोकॉट के अंदर, जिसको स्कूटेलम कहा जाता है, और एक शॉर्ट एक्सिस होता है जहाँ पे प्लूमोल और रेडिकल होते हैं। होते हैं, हमने पहले भी चर्चा की थी। प्लूमुल वाला पार्ट शूट और रेडिकल वाला पार्ट रूट, इलोंगेशन करवाता है। और इसके अलावा कवरिंग होती है जो कॉलियोराइजा और कॉलियोप्टाइल वाली कवरिंग होती है, ठीक है। ऑलरेडी हम इस पे बात कर चुके थे। अब हम कह रहे हैं कि सिग्निफिकेंस क्या होता है फ्रूट का, सीड का सिग्निफिकेंस क्या है। क्या ये हमारी जो हम कहते हैं एग्रीकल्चर इंडस्ट्री है, इनके लिए इंपॉर्टेंस रखते हैं? यस, सीड का इंपॉर्टेंस है एग्रीकल्चर के लिए। इनको ट्रांसपोर्ट करवाना इजी होता है, सीड को स्टोर करना इजी होता है, और फ्रूट एज ए फूड की तरह भी काम में लिए जाते हैं। या फिर इनका डिस्पर्सल करना वो भी इजी होता है, फ्रूट फटते हैं, ठीक है, डाइसेंस होता है, सीड बाहर निकल जाते हैं और जब किसी फेवरेबल एरिया में जाते हैं तो वहां जर्मिनेट करते हैं और एक वापस नया प्लांट फॉर्म हो जाता है। तो हम कहते हैं द आउटर सीड कोट टेस्टा होता है, डेवलप फ्रॉम आउटर इंटेगुमेंट, एक टैगमन होता है, ऑलरेडी हमें पता है, ठीक है, टेस्टा और टैगमन के बारे में। फिर इसका माइक्रोपाइल होता है, स्मॉल पोर होता है, सीड कोट के ऊपर आपको मिलता है, जहां से ऑक्सीजन, जहां से मिनरल्स, जहां से मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करते हैं। और इंटेगुमेंट ऑफ ओव्यूल हार्ड होता है और वो क्या करता है, सीड की प्रोटेक्शन करने में हेल्प करता है, सीड कोट को फॉर्म करने में हेल्प करता है। और जब हम बात कर रहे हैं सिग्निफिकेंस की फ्रूट और सीड के, तो हम क्या कहते हैं कि जो सीड पोर है, ये सीड पोर क्या करते हैं, फैसिलिटी देते हैं।
ऑक्सीजन की एंट्री करने के लिए, मॉइस्चर की एंट्री करने के लिए। और जब ये फैसिलिटी दे दिया इसने कि ऑक्सीजन एंट्री कर जाए, मॉइस्चर एंट्री कर जाए, तो सीड क्या करेगा? Now seed can germinate. ये सीड जर्मिनेट करेगा और जब ये सीड जर्मिनेट कर रहा है तो यहाँ से आपको सीडलिंग ग्रोथ होते हुए दिखाई दे रही है, है ना। ये सीडलिंग क्या करती है? ग्रो करती है। फिर आप कह सकते हो कि जब सीड मैच्योर होते हैं, जब सीड क्या होते हैं? मैच्योर होते हैं, तो they reduce their water content, अपने जो वाटर कंटेंट है इसको रिड्यूस कर देते हैं। और रिलेटिवली हम कह सकते हैं कि जो मैच्योर सीड होते हैं वो ड्राई होते हैं, है ना। लगभग ये 10 से 15% मॉइस्चर अपने मास के अकॉर्डिंग रख लेते हैं, ठीक है। तो आप कह रहे हो कि जब सीड मैच्योर होते हैं तो water content reduce and seeds become relatively dry. और क्या होगा कि जब सीड्स के अंदर ये कहा जाता है कि एक एक्टिविटी आ जाए डॉर्मेंसी वाली, डॉर्मेंसी स्टेज में वो चले जाए, तब भी सीड वाटर को रिड्यूस कर सकते हैं ताकि वो इनएक्टिव हो जाए, या अपने मेटाबॉलिक एक्टिविटी को स्लो डाउन कर देते हैं। तो चाहे सीड आपको पूरा ड्राई दिखाई दे रहे हो, सूखा दिखाई दे रहे हो, आपको लगेगा इसमें वाटर नहीं है, बट नो, एक जो ड्राई सीड होता है वो भी अपने मास का 10 से 15% तक वाटर कंटेंट करके रखता है, ठीक है। तो ध्यान रखना है इसको कि ड्राई सीड का मतलब ये नहीं होता कि they don't have water, they have the water. फिर एम्ब्रियो जो होता है एक इनएक्टिव स्टेट के अंदर चले जाते हैं। जब हम कहते हैं अनफेवरेबल कंडीशन आती है, जब पानी की कमी हो जाए, जब मॉइस्चर की कमी हो जाए, जब मिनरल nutrition ये डेफिसिट हो जाए, तो एक इनएक्टिव स्टेज में चले जाते हैं, जर्मिनेशन नहीं करेंगे इस टाइम पे, इस स्टेज के अंदर, जिसे हम कहते हैं डॉर्मेंसी स्टेज। डॉर्मेंसी स्टेज के टाइम पे क्या होता है कि जी सीड कोट है ये थिक हो जाता है। डॉर्मेंसी स्टेज के अंदर वाटर रिड्यूस्ड हो जाते हैं और डॉर्मेंसी स्टेज के टाइम पे सीड मेटाबॉलिकली एक्टिव रहते हैं, बट मेटाबॉलिकली जो एक्टिव सीड है, जो मेटाबॉलिक प्रोसेस है, ये प्रोसेस स्लो डाउन होता है। मेटाबॉलिकली एक्टिव है सीड, डेथ नहीं हुई है, वो एक्टिव, वो लिविंग है, बट ये जो मेटाबॉलिक प्रोसेस है इनका, ये कैसा हो जाता है इस टाइम पे, स्लो डाउन हो जाता है, ताकि वो रिमेनिंग फूड का यूटिलाइज करे। और आपसे क्वेश्चन अगर कोई ऐसा आ जाए कि भाई वाटर क्यों रिड्यूस्ड हो गया, क्योंकि जब पानी कम होगा तो मेटाबॉलिक एक्टिविटी धीरे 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 रन करेगी। अगर पानी ज्यादा होगा तो मेटाबॉलिक एक्टिविटी फास्ट हो जाएगी और फूड जो स्टोरेज है वो जल्दी से खत्म हो जाएगा, तो सीड सर्वाइव नहीं कर पाएगा। इस वजह से ये सारे चेंजेज आपको देखने को मिलते हैं। और जब एडिकेट मॉइस्चर आता है, ऑक्सीजन मिल जाती है, प्रॉपर अमाउंट के अंदर nutrition मिल जाते हैं, सूटेबल टेम्परेचर मिल जाता है, तो सीड क्या हो जाता है, अपनी डॉर्मेंसी को ब्रेक करता है और डॉर्मेंसी को ब्रेक करके जर्मिनेट हो जाता है। आप केमिकली इसे इंड्यूस कर सकते हो, आप केमिकल का यूज कर सकते हो इस डॉर्मेंसी स्टेज को ब्रेक करने के लिए। हम हार्मोन का यूज कर सकते हैं, जिब्रेलिन हार्मोन, या फिर जो सीड कोट जो मोटा हो गया उसको किसी पेपर से क्या कर सकते हैं, रब करके रगड़ते हैं उसको, एंड then उसकी सीड कोट को पतला कर देते हैं ताकि सीड जर्मिनेशन कर ले या सीड अपनी डॉर्मेंसी स्टेज को क्या कर दे, ब्रेक कर दे। तो सीड डॉर्मेंसी में जाते हैं, तो ये बेनिफिट का काम है जिसके थ्रू हम सीड को क्या कर सकते हैं, एक लॉन्ग टाइम तक स्टोर करके रख सकते हैं, प्रिजर्व करके रख सकते हैं। फिर एक वर्ड आता है सीड का डिस्पर्जल। सीड डिस्पर्जल क्या होता है कि जब फ्रूट एडेप्टेशन होता है, फ्रूट के पास में ये आ, हम कह सकते हैं कि क्वालिटी होती है कि वो फ्रूट जब मैच्योर हो जाते हैं तो बस्ट हो जाते हैं, फट जाते हैं, और जब फ्रूट फट जाते हैं तो सीड डिस्पर्स हो जाते हैं, उधर उधर फैल जाते हैं। आप सिंपल सी बात करो कि जब आप कोई फ्रूट को खाते हो तो उसके सीड को इधर उधर कहीं थूकते हुए जाते हो, ट्रेन में जा रहे हो, है ना, फ्रूट खाते हुए जा रहे हो और आपके मुंह में सीड है, आपने खिड़की से बाहर उसको फेंक दिया, तो आपने भी सीड का डिस्पर्जल कर दिया, वो सीड डिस्पर्ज हो गया, बाहर अगर उसको फेवरेबल कंडीशन मिली तो वो क्या करेगा, जर्मिनेट कर जाएगा। तो सीड डिस्पर्जल की ये जो कैपेबिलिटी होती है, हम कहते हैं कोकोनट फ्लॉट या फिर ये जो मार्टिनिया होता है, टाइगर क्लॉ प्लांट कह सकते हो। तो इसमें क्या होता है कि ये बस्टिंग होती है और ये उसके बाद में क्या करते हैं, जर्मिनेशन कर जाते हैं फेवरेबल कंडीशन के अंदर। आपको यहाँ पे कुछ डायग्राम हमने शो किए हैं जिसमें सीड क्या हो रहा है, डिस्पर्ज हो रहा है, ठीक है। उसके बाद में एक और वर्ड आता है advantage of seed to the angiosperm. Advantage क्या है, तो सीड जब डिस्पर्ज होगा तो ये नई नई हैबिटेट में जाएगा, नए नए एरिया में जाएगा और न्यू एरिया के अंदर वो प्लांट्स क्या करते हैं, ग्रोथ करते हैं। तो सीड की वजह से ही ट्रांसपोर्ट करना आसान हुआ है, सीड की वजह से डिस्पर्जन आसान हो गया और सीड की वजह से स्टोरेज करना भी हमारे लिए इजी हो गया, आसान हो गया। सीड जैसा कि हमने पहले भी कहा था, ये sexual reproduction का रिजल्ट होता है। तो सीड के अंदर वेरिएशन होते हैं या sexual reproduction करने की वजह से वेरिएशन आते हैं, तो न्यू प्लांट डेवलप होते हैं, नई आप कह सकते हो कि कैरेक्टर वाले प्लांट डेवलप होते हैं because of seed, because of sexual reproduction, because of variation होता है। और ये जो सीड होते हैं जब अनदर एरिया में मूवमेंट करते हैं, डिस्पर्स होते हैं, तो कॉलोनाइज हो जाते हैं, वहां पे ग्रोथ करनी स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। इसको देखिए आप नेक्स्ट डायग्राम को। यहां पे हम कहते हैं कि जब इनको सफिशिएंट फूड मिल जाता है सीड को, या फिर ये जो यंग सीडलिंग्स होती है ये ग्रोथ करना स्टार्ट कर देती है, सीड जर्मिनेट कर लेता है और यंग सीडलिंग नरिश्ड होती है और ये नए नए प्लांट आप देखोगे कि ग्रोथ करना स्टार्ट कर देता है। आप अपने घर के अंदर भी देख सकते हो, पॉटेड प्लांट के अंदर आप सीड डाल दो, उनको डेली वाटर देते रहो थोड़ी थोड़ी अमाउंट के अंदर, प्रॉपर उनको nutrition प्रोवाइड करवाओ, तो वहाँ सीड भी जर्मिनेट करेगा और नई सीडलिंग, नए नवोद्भिद की ग्रोथ हम देख सकते हैं अपने घर में भी, अपने पॉटेड प्लांट के अंदर भी। इस टाइप से सॉइल में से नए नए प्लांट ग्रोथ करना स्टार्ट कर देते हैं, है ना। तो जो धीरे धीरे डेवलप होते हैं और कंप्लीट एक न्यू प्लांट, एक नया मैच्योर प्लांट डेवलप हो जाता है। क्लियर है इतना? नाउ अब हम कहते हैं कि जो हार्ड सीड कोट है वो प्रोवाइड क्या करता है? हार्ड क्यों होता है सीड का कोट? तो हार्ड सीड कोट प्रोवाइड करवाता है प्रोटेक्शन आउटर एनवायरनमेंट के लिए, आउटर टेम्परेचर के लिए जो प्रोटेक्शन मिलता है वो सीड कोट की वजह से मिलता है। और इसके अलावा हमने जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन की बात की थी, हमने वेरिएशन की बात की थी, है ना, और हमने कहा था कि न्यू कॉम्बिनेशन डेवलप होता है because of sexual reproduction होता है। ठीक है, अब आप बात कर सकते हो एडवांटेज क्या है सीड का एग्रीकल्चर इंडस्ट्री के अंदर। तो एग्रीकल्चर इंडस्ट्री में सीड का एडवांटेज ये हो गया कि जब आप क्रॉपिंग करते हो, जैसे सपोज that आप मार्केट से सीड खरीद के ले आए, आपने अपनी खेती कर ली, क्रॉप आ गई, क्रॉप आ गई तो अब उस क्रॉप के अंदर आपको सीड मिलेंगे और आपने उसको स्टोर कर लिया। जब नेक्स्ट सीजन आएगा तो आपके एक सीड स्टोर्ड है, आप उसको अब मार्केट से नहीं खरीद के लाओगे और आप उसको वापस अपने खेतों में लगा दोगे और दोबारा से हम क्रॉपिंग कर सकते हैं। तो सीड बेसिस होता है ये अपनी एग्रीकल्चर इंडस्ट्री का। सीड को स्टोरेज करना, सीड की क्रॉपिंग करना, ट्रांसपोर्ट करना बहुत इजी होता है, बहुत आसानी से हम कर सकते हैं, है ना। तो सीड को क्या किया जा सकता है? स्टोर किया जा सकता है because of their dormancy property और because of their dehydration property. तो डोरमेंसी की वजह से, डिहाइड्रेशन की वजह से, या जो थिकनेस होती है इसकी सीड कोट की, इसकी वजह से हम सीड को क्या कर सकते हैं? स्टोर करके रख सकते हैं। फिर हम कहते हैं कि जो ऐसे कई सारे सीड है, ऐसे कई सारे रिकॉर्ड है, जबकि एनसीईआरटी में लिखे गए पॉइंट है जो आपके नीट में पूछे गए क्वेश्चन है। एक वर्ड आता है viability, living, life span, viability. Seed ऐसे कई सारे में पता चले हैं जो आफ्टर टेन थाउजेंड ईयर्स के बाद भी जर्मिनेशन करने की एबिलिटी रखते हैं, और कुछ सीड ऐसे भी है जो आफ्टर टू थाउजेंड ईयर्स के बाद जर्मिनेशन करने की एबिलिटी को रिटेन करके रखते हैं। इसका मतलब सीड वायबल है, दस हजार साल तक वो जिंदा रह सकते हैं, दो हजार साल तक वो जिंदा रह सकते हैं। आपकी एनसीईआरटी में पैराग्राफ दिया हुआ है, the oldest seed Lupinus arcticus के होते हैं। ल्यूपिनस आर्कटिकस के सबसे पुराने बीज है, सबसे ओल्डेस्ट सीड है जो आपको मिले थे आर्कटिक टुंड्रा के नजदीक।
ठीक है, अब यहाँ पर आप कह सकते हो कि ये जो सीड थे इनमें देखा गया कि दस हजार साल के बाद भी नीट में पूछा गया क्वेश्चन था कि ल्यूपिनस आर्कटिकस की जो वाइबिलिटी है वो जो जर्मिनेशन करने की एबिलिटी शो करते हैं वो आफ्टर हाउ मच ईयर, तो टेन थाउजेंड ईयर्स के बाद वो अपनी जर्मिनेशन करने की एबिलिटी स्टिल रिमेन रखते हैं, स्टिल शो करते हैं। कहां? From Arctic tundra. ध्यान रखना ये क्वेश्चन पूछा गया था, ईयर के बारे में पूछा गया था, क्योंकि आगे हम एक और ईयर पे बात करेंगे वो टू थाउजेंड ईयर्स की होगी, लेकिन वो ल्यूपिनस आर्कटिकस नहीं होगा। अभी क्वेश्चन आएगा द ओल्डेस्ट वायबल सीड, तो आंसर क्या होगा? ल्यूपिनस आर्कटिकस, ईयर टेन थाउजेंड। अब आपको दिखाई दे रहा है डेट पाम, खजूर। खजूर के जो सीड होते हैं, जो फोनिक्स डैक्टाइलिफेरा होते हैं, इसका जो वायबल टाइम पीरियड था दैट इज द टू थाउजेंड, है ना, ये टू थाउजेंड ईयर्स के बाद भी अपनी जर्मिनेशन करने की एबिलिटी को रिटेन करके रखते हैं। तो आप कह सकते हो कि a record of two thousand years old viable seeds date palm Phoenix dactylifera discovered during the archaeological, ये सीधा एज इट इज एनसीईआरटी का लाइन, एनसीईआरटी के क्वेश्चन पूछे गए थे। कहां से डिस्कवर्ड हुआ था? जब आर्कियोलॉजिकल सर्वे किया गया था, एक किंग था, ठीक है, उसके हेरोड प्लेस से जब ये सर्वे किया गया था मृत सागर के पास में डेड सी के नजदीक ये पहले से महल है उस किंग का, जहां पे जब आर्कियोलॉजिकल सर्वे हुए तो ये डेट पाम के सीड मिले, ठीक है। और ये जो डेट पाम के सीड थे ये कितने ईयर, टू थाउजेंड ईयर के बाद भी एबिलिटी रखते हैं। क्लियर है? फिर हम बात करते हैं कि जो सीड है ये जो रिटेन रखते हैं, जर्मिनेशन करने की एबिलिटी रखते हैं, जर्मिनेशन करने की कैपेबिलिटी रखते हैं, जो इसकी वाइबिलिटी होती है, तो हम इसको टेस्ट कर सकते हैं, एक सॉल्यूशन का यूज कर सकते हैं। कौन सा सॉल्यूशन? Zero point one percent solution of triphenyl tetrazolium. तो ये जो ट्राइफिनाइल टेट्राजोलियम होता है, जो टीटीसी होता है, इनका यूज करके, ट्राइफिनाइल टेट्राजोलियम क्लोराइड का यूज करके हम इसकी सीड की वाइबिलिटी को टेस्ट कर सकते हैं, सीड की वाइबिलिटी का पता लगा सकते हैं। तो ध्यान रखना टेन थाउजेंड ईयर किसका था वापस बताना, तो आप कहोगे कि टेन थाउजेंड ईयर ल्यूपिनस आर्कटिकस और two thousand date palm Phoenix dactylifera. Clear? फिर हम कहते हैं कि जो सीड होते हैं इनमें फ्रूट्स के अंदर सीड होते हैं और फ्रूट्स के पास में कई सारे टाइनी सीड्स देखने को मिलते हैं। हाँ, कुछ फ्रूट्स ऐसे भी होते हैं इसमें सिंगल ओव्यूल होता है तो सिंगल सीड, और कुछ फ्रूट्स ऐसे भी होते हैं जो मैनी ओव्यूल्स होता है तो मैनी सीड देखने को मिलते हैं। तो सीड फ्रूट के अंदर सीड, सीड के अंदर एम्ब्रियो होता है, ध्यान रखना इसको। फिर हम कहते हैं similar in case of ficus and parasite species such as Orobanche and Striga, इसके अंदर कंटेन थाउजेंड्स ऑफ इनके अंदर contain thousands of tiny seeds आपको देखने को मिल जाते हैं फ्रूट्स के अंदर। जरूरी नहीं है एक ही सीड होता है, कई सारे number of seed. Simple example अगर हम बात करें तो वाटरमेलन होता है, तो वाटरमेलन होता है, पोमग्रेनेट होते हैं, पोमग्रेनेट का जो एडिबल पार्ट होता है वो सीड ही होता है। तो कई सारे नंबर ऑफ सीड आपको देखने को मिल जाते हैं। क्लियर? फिर एक और टॉपिक पे चर्चा करते हैं, लास्ट टॉपिक इस चैप्टर का। वर्ड आता है, एक शब्द आता है एपोमिक्सिस, एक वर्ड आता है पार्थेनोकार्पी और एक वर्ड है पॉलीएम्ब्रियोनी। एपोमिक्सिस क्या होता है? एपो इसका मतलब होता है विदाउट और मिक्सिस का मतलब होता है फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइजेशन। तो एपोमिक्सिस वर्ड हुआ विदाउट फर्टिलाइजेशन से। सीड का फॉर्मेशन होगा बट विदाउट फर्टिलाइजेशन होगा, तो ऐसा प्रोसेस कहलाता है एपोमिक्सिस। क्या कहते हैं इसको आप? एपोमिक्सिस। तो फॉर्मेशन ऑफ सीड होगा, है ना। हम कहते हैं कि जो सीड होता है वो नॉर्मली प्रोडक्ट होता है किसका? फर्टिलाइजेशन का। लेकिन कुछ ऐसे भी केसेस देखने को मिलेंगे, कुछ ऐसे भी स्पीसीज देखने को मिलेगी जहां एपोमिक्सिस होगा, एक स्पेशल मैकेनिज्म होगी जिसमें विदाउट फर्टिलाइजेशन सीड का फॉर्मेशन होगा, और इस विदाउट फॉर्मेशन जो सीड के फॉर्मेशन हो रहे हैं, विदाउट फर्टिलाइजेशन जो हो रहे हैं, इसे आप एपोमिक्सिस का नाम दे सकते हो। ध्यान रखना, एपो का मतलब विदाउट है और मिक्सिस का मतलब फर्टिलाइजेशन है। तो produce seed without fertilization called apomixis, या फिर आप इसके लिए एक वर्ड यूज करोगे अगेमोस्पर्मी। क्लियर? तो एपोमिक्सिस ध्यान रखना, विदाउट फर्टिलाइजेशन सीड का फॉर्मेशन होता है। हाँ, आप ये कह सकते हो कि ये जो एपोमिक्सिस है ये मिमिक्री होती है sexual reproduction की, नकल होती है, मिमिक्री होती है, क्योंकि sexual reproduction में भी सीड बनते हैं, है ना, और यहां एपोमिक्सिस में भी सीड बनते हैं, बट वहां तो फर्टिलाइजेशन होता है, यहां एपोमिक्सिस के अंदर विदाउट फर्टिलाइजेशन के प्रोसेस होते हैं। तो ध्यान रखना ये वर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट है। फिर हम कहते हैं कि एक टाइप की sexual reproduction है, मिमिक्री होती है sexual reproduction की, ठीक है, और सेवरल वे होते हैं to development of apomictic seed. कहीं पे ऐसा हो सकता है कि न्यूसेलस से सीधा सीड बन जाए, इंटेग्यूमेंट वाला पार्ट सीधा डेवलप हो जाए, ठीक है, तो टू एन स्ट्रक्चर होती है। तो होता क्या है कि पहले तो एग तो इसमें बनेगा, टू एन एग होगा, लेकिन वो ठीक है डायरेक्ट न्यूसेलस से एग फॉर्म हो गया, टू एन एग बनता है, और वो जो टू एन एग स्ट्रक्चर होती है वो विदाउट फर्टिलाइजेशन सीधा ही सीड बना लेती है, ठीक है। तो हम ये कहते हैं in some species the diploid egg, डिप्लॉयड एग, वैसे तो एग एन होता है बट कहीं पे डिप्लॉयड एग है तो वो फॉर्म्ड होगा without reduction division and develop into the embryo without fertilization. Without fertilization वो टू एन एग सीधा ही डेवलप हो जाता है, एपोमिक्सिस हुआ। या फिर हम कह सकते हैं कि it is an assured reproduction in the absence of pollinator such as in extreme environment, है ना, क्योंकि पॉलिनेशन होगा तो फिर फर्टिलाइजेशन भी करवा देंगे। तो without pollination, without fertilization extreme condition में भी एश्योर हो जाते हैं, एपोमिक्सिस के थ्रू एम्ब्रियो का फॉर्मेशन होगा। ठीक है, आप ये भी कह सकते हो कि एपोमिक्सिस को अगर हम अपने एग्रीकल्चर इंडस्ट्री में काम में ले ले तो ये बेटर होता है as compare to hybridization method. Hybridization methods के अंदर जो हम सीड लेते हैं, हाइब्रिड सीड लेते हैं, ये कहा जाता है कि अगर कोई किसान हाइब्रिड सीड को लेता है, उसकी फसल को उगाता है अपने फार्म के अंदर, अपने खेत के अंदर, तो जरूर नहीं है कि वो जो फसल होगी, हाइब्रिड जो फसल होगी, उसके जो सीड होंगे उनमें वापस आपको वही कैरेक्टर देखने को मिलेंगे जो हाइब्रिड सीड के थे या फिर उस हाइब्रिड क्रॉप के, क्योंकि सेग्रीगेशन हो जाएगा। इसलिए उस फसल को उगाने के लिए नेक्स्ट टाइम किसान को वापस मार्केट जाना पड़ेगा और नए हाइब्रिड सीड खरीद के लाने पड़ेंगे। लेकिन अगर हमने एपोमिक्सिस टेक्निक का यूज किया, अगर हमने एपोमिक्टिक टेक्निक का उपयोग करके सीड को फॉर्म किया, तो फिर ऐसे एपोमिक्सिस टेक्निक में फर्टिलाइजेशन तो हो नहीं रहा, रिडक्शन डिवीजन नहीं हो रहा, सेग्रीगेशन नहीं होगा। तो अगर एपोमिक्टिक सीड है तो they are better होते हैं as compare to hybrid seed. फिर आपको बार-बार मार्केट जाके हर बार नई क्रॉप के लिए एपोमिक्टिक सीड खरीदने की कोई जरूरत नहीं होती। That's why इस स्ट्रेटजी पे काम किया जा रहा है कि हम हाइब्रिड सीड की जगह एपोमिक्टिक सीड का प्रोडक्शन करवा ले और नई क्रॉप को क्या कर ले, फॉर्म कर ले। ठीक है, फिर आप कह सकते हो जैसे अभी हमने कहा hybrid variety several of our food and vegetable crop are being extensively cultivated की जा रही है, हाइब्रिड, हाइब्रिड वैरायटी को हम डेवलप करवाते जा रहे हैं। Cultivation of hybrid has tremendously increase productivity. जो आप कल्टीवेशन करते हो हाइब्रिड वैरायटी का उत्पादन क्षमता, प्रोडक्टिविटी को हम बढ़ा देते हैं। फिर कह रहे हैं कि एक प्रॉब्लम है, hybrid seed have to be produced every year, हर बार आपको खरीदने पड़ेंगे क्योंकि आपकी हाइब्रिड क्रॉप की जो सीड होंगे उसमें जरूरी नहीं है, नेसेसरी नहीं है कि जो नए सीड वहाँ प्रोड्यूस्ड होते हैं उनमें यही हाइब्रिड क्वालिटी आपको देखने को मिले। So if the seeds collected from hybrid seed, है ना, हाइब्रिड वैरायटी से जो सीड्स कलेक्टेड होते हैं, प्रोजेनी जो होती है, जरूरी नहीं है they do not contain, they maintain hybrid character. So that's why ये जो हाइब्रिड क्रॉप होती है थोड़ी महँगी होगी। क्यों? क्योंकि आपको सीड हर बार मार्केट से खरीद कर लाने पड़ेंगे, तो जो कॉस्ट होगी हाइब्रिड सीड्स की वो बिकम टू एक्सपेंसिव हो जाती है for the farmer. That's why हम कहते हैं apomictic are the best technique, apomixis best होता है for this structure, for this development as compare to hybrid seed. Productivity बढ़ाने के लिए आप एपोमिक्टिक सीड का उपयोग कर सकते हो। क्लियर? तो इसलिए हम कहते हैं कि in this hybrid are made into apomictic, there is no segregation, कोई सेग्रीगेशन नहीं होगा। फिर आप कह सकते हो कि farmer can keep on using this hybrid seeds to raise new crop every year and does not have to buy hybrid seeds every year. उसको फिर हर बार नए सीड खरीदने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी। क्लियर? फिर हम कहते हैं कि because of this importance of apomixis in hybrid seed, industry जो है वो इस पर रिसर्च कर रही है, कई सारे लेबोरेटरी इसमें लगी हुई है कि हम एपोमिक्टिक सीड को डेवलप करवाएँ, इसके जेनेटिक्स को डेवलप करवाएँ और इसका यूज करें हाइब्रिड सीड की जगह। हाइब्रिड सीड को हम रिप्लेस कर सकते हैं एपोमिक्टिक सीड से। So these are the most important paragraph, these are the most important line for your NEET exam के लिए। ठीक है, नाउ अब हम एक और पॉइंट पे चर्चा करते हैं। आप इस डायग्राम को देखिए, इस डायग्राम के अंदर हमने एक लिखा है सेक्सुअल पाथवे और एक लिखा है एपोमिक्टिक पाथवे लिखा गया। सेक्सुअल पाथवे में जब हम बात करें तो हम कहते हैं doublefertilization होता है, और एपोमिक्टिक पाथवे में हम लिखा है पार्थेनोजेनेसिस प्रोसेस होता है, सूडोगैमी के प्रोसेस होते हैं। जब doublefertilization होता है तो ये स्ट्रक्चर आपको यहाँ पर three N endosperm, two N zygote ये सब देखने को मिलते हैं, जो फर्दर सीड का क्या करते हैं, प्रोडक्शन कर लेते हैं। ठीक है, लेकिन जब यहाँ पर आप पार्थेनोजेनेसिस की बात करते हो तो स्ट्रक्चर तो वही सेम बनी, सीड ही बनी, लेकिन ये जो सीड बने हैं वो विदाउट फर्टिलाइजेशन फॉर्म हुए हैं, है ना, बिना किसी फर्टिलाइजेशन प्रोसेस के फॉर्म हुए हैं, इसलिए ये डायग्राम एपोमिक्टिक का है और ऊपर वाला डायग्राम सेक्सुअल पाथवे का है। दोनों ही पाथवे सिमिलर दिखाई दे रहे हैं, इसलिए हमने नकल कहा था। हमने कहा था एपोमिक्टिक पाथवे सेक्सुअल पाथवे की मिमिक्री होती है, नकल होती है, क्योंकि दोनों में ही सीड का फॉर्मेशन है, बट एक विथ फर्टिलाइजेशन है और दूसरा विदाउट फर्टिलाइजेशन होता है। नाउ एक और वर्ड आता है, एक और शब्द आता है जिसे हम कहते हैं पार्थेनोकार्पी, हिंदी में कहते हैं अनिषेक फलन। विदाउट फर्टिलाइजेशन, बिना फर्टिलाइजेशन प्रोसेस के अगर ओवरी कन्वर्ट हो जाती है फ्रूट के अंदर विदाउट एनी फर्टिलाइजेशन, तो ऐसे फ्रूट को कहा जाता है पार्थेनोकार्पिक फ्रूट। प्रोसेस पार्थेनोजेनेसिस होता है तो ओवरी का फ्रूट में कन्वर्ट होना विदाउट फर्टिलाइजेशन होना, ठीक है, उसको कहते हैं पार्थेनोकार्पिक फ्रूट। एग्जाम्पल होता है ग्रेप्स, एग्जाम्पल होते हैं बनाना, इसके एग्जाम्पल। और आप देखो इनमें सीड नहीं होते, तो जो पार्थेनोकार्पिक फ्रूट होते हैं सीड लेस फ्रूट होते हैं। कैसे फ्रूट होते हैं? सीडलेस। और आप कह सकते हो कि जो पॉमग्रेनेट होते हैं, कौन? पॉमग्रेनेट जो अनार होती है, इसका तो एडिबल पार्ट ही सीड होता है पॉमग्रेनेट का। तो हम पॉमग्रेनेट को इस पार्थेनोकार्पिक टेक्निक से डेवलप नहीं करवा सकते। तो पॉमग्रेनेट के लिए ये प्रैक्टिस काम की नहीं है। Do not parthenocarpic, uh, pomegranate do not develop by this method, develop by parthenocarpic method. आप पार्थेनोकार्पिक विधि से, पार्थेनोकार्पिक तकनीक से पॉमग्रेनेट को डेवलप नहीं कर सकते क्योंकि उसका एडिबल पार्ट ही सीड होता है। सीड का हम कहते हैं वहां पे जूसी टेस्टा होता है, है ना, वो सीड ही होते हैं, वो जो बीज ही होते हैं जिसको आप खाते हो, दानों को खाते हो अनार के, है ना, तो उसके ऊपर जूसी टेस्टा होता है जो एडिबल होता है। तो पॉमग्रेनेट को हम इस टेक्निक से डेवलप नहीं कर सकते। हाँ, पार्थेनोकार्पी को आप नेचुरली प्रोसेस से करवा सकते हो या इंड्यूस कर सकते हो विद द एंजाइम। एंजाइम की एक्टिविटी से, केमिकल से हम इस पार्थेनोकार्पी को इंड्यूस भी कर सकते हैं, ठीक है। बट जो आप इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस के जो फ्रूट्स होते हैं, जैसे आप टमाटर को बना सकते हो या बीज रहित खीरा हम बना सकते हैं जो हमारे लिए इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस रखते हैं। तो बीज रहित खीरा, बीज रहित टमाटर होते हैं, ठीक है, इनको आप इंड्यूस कर सकते हो। इसके अलावा बनाना तो है ही है, बनाना के अलावा और कौन है? ग्रेप्स है, जो पार्थेनोकार्पी के एग्जाम्पल है। क्लियर? नाउ एक और पॉइंट, हमें कहते हैं, एक शब्द आता है पॉलीएम्ब्रियोनी। एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने सिट्रस के अंदर, सिट्रस फैमिली के अंदर पॉलीएम्ब्रियोनी को डिस्कवर किया था। एक सीड के अंदर अगर कई सारे नंबर ऑफ ओव्यूल प्रेजेंट है तो इसे पॉलीएम्ब्रियोनी कहा जाता है। आप देखिए अनार, आप देखिए इसके अंदर ऑरेंज के अंदर, आप देखिए नींबू के अंदर जो सिट्रस फैमिली के मेंबर है, इनमें आपको पॉलीएम्ब्रियोनी देखने को मिलती है, बहुभ्रूणिता देखने को मिलती है। One, one seed contain number of thousand of embryo, ठीक है। अब इनमें क्या होता है कि जब इतने सारे एम्ब्रियो होते हैं तो एक एम्ब्रियो तो नॉर्मल टेक्निक से डेवलप होते हैं और बाकी के एम्ब्रियो एडवेंटिव एम्ब्रियोनी दिखाते हैं। जैसा हम कहते हैं कि एडवेंटिव एम्ब्रियोनी का मतलब होता है कि न्यूसेलस से एम्ब्रियो बन गया, इंटेगुमेंट्री लेयर से एम्ब्रियो फॉर्म हो गया, है ना, विदाउट फर्टिलाइजेशन प्रोसेस के होते हैं, तो वो एडवेंटिव एम्ब्रियोनी होती है। तो जब पॉलीएम्ब्रियोनी होती है तो उसमें एक एम्ब्रियो तो नॉर्मल होता है और बाकी के एम्ब्रियो एडवेंटिव वाले हो सकते हैं या फिर अदर देन फर्टिलाइजेशन प्रोसेस वो डेवलप होते हैं, ठीक है। तो सिट्रस मैंगो वैरायटी या फिर, अ, इसकी सिट्रस फैमिली ऑरेंज वैरायटी, इनके अंदर आपको क्या मिलेगा? Nucellar cell surrounding the embryo sac start divide into the embryo sac and develop into the embryo होता है। न्यूसेलस वाला पार्ट होता है वो एम्ब्रियो में डेवलप होना स्टार्ट हो गया अगर, ठीक है, तो उसको अपन कहेंगे एडवेंटिव एम्ब्रियोनी। फिर हम कहते हैं in such species ovules contain many embryo, और if the more than one embryo in a seed is referred to as, एक ज्यादा एम्ब्रियो है ना, तो रेफर टू एज इसे कहा जाता है पॉली एम्ब्रियोनी। फिर कह रहे हैं कि take out some seeds of orange and squeeze them, है ना, उसको दबाओ, उसको स्क्वीज करो। Observe the many embryo of different size from such seed, तो उसको अगर हम स्क्वीज करेंगे तो आपको मैनी एम्ब्रियो दिखाई देंगे, और मैनी एम्ब्रियो तो उसे कहा जाएगा polyembryony condition. And then see this diagram, polyembryony in the citrus. इस पॉलीएम्ब्रियोनी सिट्रस के अंदर आपको क्वेश्चन मिलता है कि इसमें एक तो होता है नॉर्मल एम्ब्रियो, नॉर्मल एम्ब्रियो के अलावा इसमें आपको न्यूसेलस एम्ब्रियो देखने मिलते हैं जो एडवेंटिव एम्ब्रियोनी होती है, या फिर आपको इसके अंदर इंटेगुमेंट पोर्शन है, यहां से एम्ब्रियो डेवलप होता हुआ मिल सकता है। तो वन इज नॉर्मल एम्ब्रियो और अदर देन इस नॉर्मल एम्ब्रियो के अलावा जो भी स्ट्रक्चर है वो बाकी न्यूसेलर एम्ब्रियो होगा, इंटेगुमेंट्री एम्ब्रियो होगा, वहां से डेवलप होगा, ठीक है। इसके अलावा एंडोस्पर्म होता है, रिजर्व फूड मटेरियल होते हैं, इंटेगुमेंट इसकी कवरिंग होती है, ठीक है। तो ध्यान रखना, ये क्वेश्चन कई बार पूछेंगे आपसे कि सिट्रस के अंदर जो पॉली एम्ब्रियोनी होती है उसमें एक नॉर्मल एम्ब्रियो है और बाकी क्या है, तो बाकी एडवेंटिव एम्ब्रियोनी है जो नॉर्मल के अलावा किसी अदर रीजन से, किसी टू एन रीजन से डेवलप होते हैं। Clear? Now see this diagram, आप इस डायग्राम को देखिए, यहाँ पे अगेन आपको मैंगो के अंदर दिखाई जा रही है पॉली एम्ब्रियोनी। तो अगर आप मैंगो का जो सीड होता है इसको भी आप अगर हम स्क्विज कर दें तो वहां पर आपको मल्टीपल एम्ब्रियो दिखाई देंगे। तो ये पॉली एम्ब्रियोनी आप देखिए, इसको हमने स्क्विज किया, इसके सीड्स को यहां से कई सारे एम्ब्रियो हमें दिखाई दे रहे हैं, तो ये पॉली एम्ब्रियोनी ऑब्जर्व होती है। सिंपल एग्जांपल सिट्रस फैमिली या साइंटिस्ट का नाम एंटोनी वॉन ल्यूवेन हॉक होता है। क्लियर? तो बच्चा ये हमारा second chapter sexual reproduction in flowering plant यहां पर दी एंड होता है। इसके बाद में हम अपने नेक्स्ट चैप्टर पे बात करेंगे। अगर आपको कोई भी इंक्वायरी हो, कोई भी कंफ्यूजन हो, तो आप हमें यहां पर कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। Thank you.